सरहद के उस पार में खुशामदीद, स्वागत। दोस्तों, आज हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है Muhammad Hassan Ilyas साहब ने। आप एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, इन दिनों अमेरिका में रहते हैं। आपका ताल्लुक Ghamidi Center Of Islamic Learning से है। गामिदी साहब के आप शागिर्द हैं। पाकिस्तान के अंदर खासा मकबूलियत है आपकी, खास तौर से जो नौजवान तबका है वो आपको बेहद पसंद करता है और आपको सुनता भी है। आपकी राय पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी राय मानी जाती है। तो हसन साहब, आपका सबसे पहले तो मैं प्रोग्राम में खैर मकदम करता हूं। Welcome to the show.
बहुत शुक्रिया जनाब, आपकी इनायत, आपने इस तालिब इल्म को इज़्ज़त अफ़ज़ाई फरमाई और मौका दिया।
हसन साहब, आप अमेरिका में तकरीबन 12 साल से मुकीम हैं, तो आपने वहाँ के मुसलमानों को किस तरह से देखा? क्या उन्हें उस किस्म की आज़ादी है मज़हब पर अपने चलने की, जैसे कि हम देखते हैं पाकिस्तान या दूसरे इस्लामिक मुल्कों में होती है?
अमेरिका में हमारी मुस्तकिल सुकूनत 2019 में शुरू हुई थी। उससे पहले हम मलेशिया में क़याम पज़ीर थे और पाकिस्तान से निकले हुए अब कम बेश बारह साल हो गए हैं। तो एक बड़ा वक्त मलेशिया में गुज़रा और उसके बाद अब पिछले कोई दो तीन साल से यहाँ अमेरिका में हैं। जो सवाल आपका है उसका जवाब ये है कि जितने ममालिक मुझे दुनिया में देखने का मौका मिला और बग़ैर किसी तरद्दुद और मुबालग़े के मैं अर्ज़ करूँगा कि अमेरिका ही वो सरज़मीन है कि जहाँ पर हकीकी मानों में आपको हर सतह पर आज़ादी ना सिर्फ ये कि नज़र आती है, बल्कि इनकी जो पूरी सोसाइटी है, पूरा जो सोशल फैब्रिक है, वो गुंधा हुआ है इसी कदर के इर्द गिर्द। यानी दुनिया के अंदर हम ये जानते हैं बड़े लंबे अरसे तक एक दूसरा तर्ज़ हुक्मरानी और आम शहरियों का अपनी हुकूमत, अपनी रियासत, अपने समाज के साथ जो ताल्लुक़ था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। गलबे की बुनियाद पे, तसल्लुत की बुनियाद पर, फ़तह की बुनियाद पर इलाकों को लोग ताख्त करके आबाद करते थे और हुक्मरान वहाँ पर चंद ख़ानदान हुआ करते थे। आम लोगों का ताल्लुक़ उनसे एक रियाया का होता था। दूसरी जंग अज़ीम के बाद हम ये जानते हैं कि ख़ुद आलमी ताकतों ने इस चीज़ को महसूस किया कि ये मामला शायद बहुत ज़्यादा देर तक अब नहीं चल सकता, इससे ख़ुद उनको भी नुकसान होता है। तो फिर बड़े पैमाने पर उस ज़माने में जो नकल मकानियाँ हो गई थीं, ये भी नहीं था कि एक ख़ित्ते में एक ही रंग, एक ही नस्ल, एक ही मज़हब के लोग रह रहे हैं, बल्कि टेक्नोलॉजी ने फिर इसको मुमकिन बना दिया कि लोग दुनिया में निकलें, माइग्रेशन हो और एक ख़ित्ते में मुख्तलिफ़ ख़याल लोग, वो नस्ल के लिहाज से भी, रंग के लिहाज से भी, मज़हब के लिहाज से भी आबाद होना शुरू हुए। तो ये सूरत हाल फिर अमली लिहाज से सामने आई कि क्यों ना किसी एक ख़ित्ता अर्ज़ में रियासत का वजूद क़याम पज़ीर हो तो वहाँ पर मुख्तलिफ़ नस्ल, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब, मुख्तलिफ़ ज़ुबान लोगों को रहने के लिए कोई एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट तश्कील दिया जाए। ये पूरा का पूरा इस वक्त जो दुनिया की हदूदबंदी आपको नज़र आती है, ये नेशन स्टेट के उसूल पे हुई। इसको जिस मुल्क ने अपनी रूह और स्पिरिट के साथ अपनाया वो अमेरिका की सरज़मीन है।
चुनाचे आप देखते हैं कि इसके बानियों ने जो ख़ुद बरतानिया उज़्मा के तसल्लुत से निकल के यहाँ पर आबाद हुए थे, जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया, वो इस चीज़ के गिर्द इवॉल्व करता है कि हर शख्स आज़ाद है, मज़हब के लिहाज से, इज़हार राय के लिहाज से और सोसाइटी में अपॉर्चुनिटीज़ के लिहाज से। हम मलेशिया में रहे बड़े लंबे अरसे तक, वहाँ पर भी इसी उसूल को अपना के गोरों ही ने उनको आज़ादी दी थी, लेकिन इसको हकीकत में उन्होंने अप्रिशिएट नहीं किया। चुनाचे वहाँ पर ज़ाहिर के लिहाज से तो वो नेशन स्टेट है, लेकिन हकीकत के एतबार से मुसलमान वहाँ पहले दर्जे के शहरी हैं और गैर मुस्लिम वहाँ दूसरे दर्जे के शहरी हैं। लेकिन अमेरिका में ये मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ पर जब आप आते हैं, आने से लेकर कारोबार करने तक और उसके बाद कॉन्फ्लिक्ट से लेके आपका जो स्टेट से मामला होता है, हर हर सतह पर आपको बराबरी का एहसास होता है। और मुझे ये कहने में कोई तरद्दुद नहीं है कि जो कुछ हमने इस्लामी मुल्कों का एक्सपीरियंस किया, उससे हज़ार गुना ज़्यादा बढ़ के अमेरिका में मुसलमानों के लिए, अपने मज़हब के फ़रोग़ के लिए, उसके इजहार के लिए आज़ादी मौजूद है।
जी, हिंदुस्तान के मुसलमानों को आप किस तरह से देखते हैं? उनके जो हालात हैं, उन्हें आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों जगह के हालात को मैं यकसा तौर पे तज्ज़िया करता हूँ। हमारी जो तकसीम हुई है इस ख़ित्ते की, वो भी इसी उसूल पे हुई थी, नेशन स्टेट के उसूल के ऊपर। और हमारे जो बानी थे दोनों तरफ के, उन्होंने इसी उसूल को सामने रख के उस ज़माने के अंदर बरतानिया उज़्मा के सामने जो गुजारिशात रखी, वो यही थी कि दुनिया इस सतह पर पहुंच चुकी है, आप खुद दुनिया के साथ ये मामला कर रहे हैं, लिहाजा इस ख़ित्ते के साथ भी ये मामला करें। चुनाचे ये ख़ित्ता महज किसी मज़हब, किसी रंग, किसी नस्ल के तफव्वुक या जबर के ऊपर कायम नहीं रहेगा। आप इसकी तकसीम करें इस उसूल पर कि जो कुछ कौमियत की तारीफ़ है यहाँ पर मुसलमानों की और वहाँ पर हिंदुओं की, उसको सामने रखते हुए अलहदा ख़ित्ता अर्ज़ दें, लेकिन उस ख़ित्ता अर्ज़ में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहेंगे। नेशन स्टेट की थ्योरी ये कहती है कि रियासत का कोई मज़हब नहीं होगा, रियासत सबको बराबरी की सतह पर तस्लीम करेगी। इस उसूल को हमने तो इब्तदा ही में दस्तूरी तौर पे वायलेट कर दिया। पाकिस्तान के अंदर हमने अपने आइन के अंदर एक करारदाद शामिल की जिसको करारदाद मकासद कहा जाता है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। और उस ज़माने में हमने हमारे ख़ित्ते के अंदर, उस सरज़मीन में जिसको आज पाकिस्तान कहा जाता है, हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में गैर मुस्लिम और हिंदू आबाद थे। उनको एक मैसेज दिया कि जिस उसूल पे हमने ये तकसीम की है, हम उस उसूल को नज़रिए की सतह पे वायलेट कर रहे हैं, लिहाजा हम यहाँ पर पहले दर्जे के शहरी होंगे। आपने अगर यहाँ पर रहना है तो फिर आपको अमलन हमारा बाजगुजार बन के ही रहना पड़ेगा। तो हमारे यहाँ तो ये हुआ कि कॉन्स्टिट्यूशन की सतह पे उसको वायलेट कर दिया। और आप जानते हैं कि हमारे लॉ मिनिस्टर तक उस ज़माने में मंडल साहब, वो मुसलमान नहीं थे, वो तक मुल्क छोड़ के गए और बड़ी तादाद में गैर मुस्लिमों ने अदम तहफ़्फ़ुज़ का इजहार किया। दूसरी जानिब क्या हुआ? दूसरी जानिब ये हुआ,
चलें पहले थोड़ी-सी पाकिस्तान पर बात कर लेते हैं, बात चली है तो।
जी।
आपने ये कहा कि पाकिस्तान ने तो ये जो नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट है इसमें अपने नज़रिए को डाल के ही वायलेट कर दिया नेशन स्टेट का जो तकद्दुस है उसे, और इस पूरे के पूरे मुल्क को एक इस्लामिक मुल्क का जामा पहना दिया, जिसके चलते जो गैर मुस्लिम थे वो सेकंड क्लास सिटीजन्स हो गए। बहुत सारे लोग पाकिस्तान में कहते हैं कि जी हमारे यहाँ पर तो तमाम जो मज़ाहिब के लोग हैं सब इक्वल सिटीजन्स हैं। आप उन्हें क्या कहेंगे?
देखिए, जब हम ये दावा करते हैं कि किसी ख़ित्ता अर्ज़ में तमाम शहरी यकसा और मसावी हुकूक रखते हैं, तो फिर <clears throat> उसके बाद ये नहीं हो सकता कि आप रियासत की सतह पर किसी मज़हब को अपना नस्बुलैन या आदर्श करार देते हैं। ये तो ज़रूर होगा कि जिन लोगों की अक्सरियत होगी वो हुकूमत बनाएंगे, तो उनका जो भी मज़हब होगा उसके जो भी तकाजे होंगे वो उनकी अमली ज़िंदगी में रूब अमल होंगे। अगर वो हुक्मरान है, वो ये समझता है वो मुसलमान है और उससे अल्लाह की चंद हिदायात हैं, तो वो उनको जारी करेगा। किन पे जारी करेगा? उन्हीं पे जो मुसलमान हैं। लेकिन आप ये तय कर लें कि जी रियासत का सरबराह तो सिर्फ बनी मुसलमान सकता है, तो आपने कहाँ से यकसा सबको हुकूक दिया? तो हमारे यहाँ जिन लोगों को ये जो जो लोग ये बात उज़र के तौर पे पेश करते हैं कि हमारे यहाँ सब बराबर हैं, उनको ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पढ़ना चाहिए। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन ये बताता है कि रियासत का वजूद इसलिए हुआ है कि हम मुसलमान अल्लाह के मानने वाले हैं, उसने इक़्तिदार हमें दिया है और अब हम वो इक़्तिदार अपनी रियासत में मुसलमानों के हाथों से नाफिज करेंगे। चुनाचे उन लोगों से पूछना चाहिए है कि क्या आपका सदर कोई गैर मुस्लिम बन सकता है? ये क्यों आपने कानून दस्तूर में लिखा है? इसलिए लिखा है कि आप ये समझते हैं कि इस मुल्क में हक के हुक्मरानी दर हकीकत सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को हासिल है।
तो जो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, आप ये कह रहे हैं कि उन्हें तमाम सिटीजन्स को बराबर से ट्रीट करना चाहिए और कोई गैर मुस्लिम है तो उसे भी यह हक होना चाहिए कि वो मुल्क का सदर या वज़ीर आज़म या आर्मी चीफ बन सके।
देखिए, नेशन स्टेट का जो उसूल था वो ये कहता था कि एक खित्ते में जो लोग भी रहते हैं, रियासत को इस बात से कतन कोई गर्ज नहीं है कि उनका मज़हब क्या है, उनकी नस्ल क्या है। बल्कि आप क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अगर वो तकरीर सुने, जिसको लोग बहुत मिस इंटरप्रेट करते हैं, उसका पिछला हिस्सा ही यही है। वो यही बता रहे हैं कि दुनिया के अंदर एक लंबे वक्त तक खुद बरतानिया उज़्मा जिससे वो आज़ादी हासिल कर रहे हैं, उसकी मिसाल देकर उन्होंने बताया है कि किस तरीके से वहाँ पर चर्च का एक निहाब था कलीसा का, जिसके ज़ेरे असर लोग जीते थे। हम इस वक्त जिस रियासत को बना रहे हैं उसमें सब आज़ाद होंगे, इबादत के लिए आज़ाद होंगे, अपने हुकूक को डिमांड करने के लिए आज़ाद होंगे, कानून साजी के लिए आज़ाद होंगे, उनको हक हुक्मरानी मिलेगा। ये मामला ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक जगह पे आज़ादी दे दें और दूसरी जगह पे कदगन लगा दें। आज़ादी एक मुकम्मल पैकेज है, वो कांस्टेंट एक नज़रिया है जो उसूल से इतलाक तक अपना एक मुनज़्ज़म निज़ाम रखता है। तो ये नहीं हो सकता कि आप ये कहें कि जी ये रियासत तो अल्लाह के हुक्म पे वजूद पजीर हुई, इख्तदार इसमें अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मुसलमानों को मिलेगा, वो यहाँ पर खलीफा की हैसियत से हुक्मरानी करेंगे और सदर और वज़ीर आज़म हमारा सिर्फ मुसलमान हो सकता है। ये मामला नहीं हो सकता। ये जब आप उसूल में तय कर देते हैं तो इसके कुछ लाजमी नताइज निकलते हैं। वो लाजमी नताइज क्या निकलते हैं कि मैं तय करूँगा कि किस तरीके से यहाँ पर गैर मुस्लिम रहेंगे, मैं तय करूंगा कि उनको क्या हुकूक हासिल हैं। नेशन स्टेट में मैं कुछ नहीं होता, नेशन स्टेट में जिस तरह मैं हूं इस तरह वो है, दोनों बराबरी की सतह पे खड़े होंगे। मुझे ये हक ही नहीं पहुंचता कि मैं उसके बारे में कोई फैसला करूं, उसको ये कोई हक नहीं पहुंचता कि वो मेरे बारे में फैसला करे। जमहूरियत के अंदर सब लोग यकसा हैं, बराबर हैं और उनके हुकूक उसूल से इतलाक तक बराबर हैं, उसमें कोई तकसीम नहीं की जा सकती।
जिन्ना साहब की आपने बात की, तो जिन्ना साहब की 11 अगस्त की स्पीच को तो आप जैसे हजरात कोट करते हैं, लेकिन जो बयान उन्होंने कराची बार काउंसिल को दिया 1948 में, जब उनसे ये पूछा गया कि इस मुल्क का आइन क्या होगा, तो उन्होंने कहा कि हमारा जो आइन है वो तो हमने 1400 साल पहले ही लिख दिया था, ये मुल्क इस्लाम की बुनियाद पर बना है और इसका इसका जो आइन है वो भी इस्लामिक ही होगा। तो क्या ये तजाद नहीं?
नहीं, बिल्कुल गलत बात है। मोहम्मद अली जिन्ना साहब की इस बात को भी बिल्कुल गलत समझा जाता है, मिस इंटरप्रेट किया जाता है। ये बात उन्होंने वहाँ पर भी कही है, इसके अलावा मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में भी कही है। जब उनसे पूछा गया ये आप मुल्क क्यों बना रहे हैं, तो उन्होंने कहा ये तो एक लेबोरेटरी बना रहे हैं जहाँ पर हम इस्लाम के उसूलों का अमलन इतलाक करेंगे। वो जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल उससे मुख्तलिफ है। वो क्या बात कर रहे हैं? वो बात ये कर रहे हैं कि जिस मुल्क में मुसलमानों की अक्सरियत होगी, ज़ाहिरी बात है कि जमहूरी उसूलों पर उन्हीं को यहाँ का इख्तदार सौंपा जाएगा। जब उनको यहाँ का इख्तदार सौंपा जाएगा तो जो मुसलमान हुकूमत है, ये कैसे हो सकता है कि वो अपना नज़रिया और वो अपना आदर्श या वो अपना कानून या वो अपना दस्तूर या जो कुछ उसने अमलन करना है सोसाइटी में, वो अपने मज़हब से इनहिराफ करके करेगी? ये नहीं हो सकता। इसकी मिसाल ऐसे ही है कि मैं अगर वज़ीर आज़म बनता हूँ, मैं मुसलमान हूँ और मुझे अल्लाह ने ये कहा हुआ है कि तुमने जुमे का इनेकाद करना है, तो मैं क्यों जुमे का इनेकाद नहीं करूँगा? ये बात वो कर रहे हैं। ये बात वो हरगिज़ नहीं कर रहे कि रियासत को कोई मज़हब अपनाना पड़ेगा या रियासत को कलमा पढ़ाना पड़ेगा। और रियासत की सतह पर देखिए, ये दो बिल्कुल अलग अलग चीज़ें हैं, रियासत और हुकूमत, इन दोनों के फ़र्क को अच्छी तरह समझना चाहिए। स्टेट का कोई मज़हब नहीं होता, हुक्मरान का मज़हब भी होता है। हुक्मरान जब अक्सरियत में होगा और मुल्क के अंदर मुसलमानों की अक्सरियत होगी तो वो क्यों नहीं मुतालबा करेंगे अपने हुक्मरान से कि दीन तो तुम्हें ये कहता है कि आके हमें जुमा पढ़ाओ, तो वो जुमा पढ़ाएगा उसको। तो ये बात क़ायदे आज़म कर रहे हैं कि जब हमें हुकूमत मिलेगी और मुसलमानों ही को मिलेगी, इसलिए कि अक्सरियत उनकी है, तो हम अपने मज़हब पर अमल करेंगे।
हमारा दस्तूर कुरान होगा हमारी हद तक, ना कि रियासत की सतह पर। तो ये दो अलग अलग चीजें, कॉन्स्टिट्यूशन रियासत को रिप्रेजेंट करता है और आपकी पार्टी का मंशूर, आपका लाए अमल, आपका नुक्ता नज़र, आपकी कानून साजी आपके नज़रिए और आदर्श को की गम्माजी करती है। तो इन दोनों के फ़र्क को अच्छी तरह समझना चाहिए। इसकी एक मैं मिसाल देता हूँ। आप इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर हैं, हिंदुस्तान में मोदी साहब इस वक्त सरबराह बने हैं, तो मोदी साहब के कुछ नज़रियात होंगे ना, कुछ आदर्श होंगे अपने मज़हब के बारे में। मसलन उनका मज़हब उनको ये कहे अगर कि आपने तमाम हिंदुओं की मुश्तरका तौर पे पूजा करनी है, तो वो ये पूजा करवाएंगे, ये उनका दीनी फरीज़ा है। लेकिन वो ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिख सकते कि जो हुक्मरान बनेगा उसने तो अपनी तमाम रियाया को पूजा करवानी है, या हुक्मरान ही सिर्फ वो बनेगा जो पूजा करवाने का कायल होगा। तो ये बड़ा अच्छी तरीके से इस फर्क को समझें, ये लोग इसका बहुत गलत मबस करते हैं। रियासत अलग चीज़ है, हुकूमत बिल्कुल अलग चीज़ है।
जी, काश मैं आपको वो किताब दिखा पाता जो मैंने हाल ही में अभी पढ़ी है प्रोफेसर डॉक्टर इश्तियाक अहमद की। माफ़ करें इस वक्त मेरे स्टडी में वो है नहीं मेरे पास। उस किताब में इश्तियाक साहब ने बहुत सारी दलीलें दी हैं, जिन्ना साहब की बहुत सारी स्पीचेस को कोट किया है कि उनका ये जो 11 अगस्त का बयान है, ये उन्होंने कभी भी उस दिन 11 अगस्त के बयान देने के बाद में कभी उसे फॉलो अप नहीं किया। वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर भी उसको उसके ऊपर कोई डायरेक्शन दे सकते थे जो लोग मुल्क का आइन बना रहे थे। उन्होंने कभी भी अपने उस 11 अगस्त के बयान को फॉलो अप करके कोई और स्पीच नहीं की। इन कंपैरिजन टू जो उनके बाकी बयान है कि ये मुल्क जो है इस्लाम के लिए बना है और पीर मानके शरीफ को उनका जो खत है कि जी ये मुल्क जो है आप जब उन्होंने पूछा कि इसका क्या होगा इसका आइन, और उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल इस्लामिक होगा, तो उन्हें चाहिए था कि वो कोई 11 अगस्त की स्पीच के बाद जब पॉलिसी बन रही थी उसके अंदर भी उसकी रिफ्लेक्शन दिखाते, लेकिन उन्होंने कभी भी उस स्पीच को एक बार कहने के बाद में कभी फॉलो अप नहीं किया अपने किसी भी पॉलिसी के काम में। तो बात यह है साहब कि one sunny day does not make a summer.
जी देखिए, कायदे आज़म कोई पैगंबर नहीं थे, ना हम उनके बारे में दावा करते हैं कि उन्होंने अपनी बात को जिस क़तीयत, जिस इज़ान, जिस यकीन से पहुंचाना चाहिए था पहुंचा दिया, और अब उनका हर नुक्ता नज़र, हर बात हम आइन और दस्तूर की तरह अख़ज़ करेंगे। किसी भी बड़े मुफक्किर के किसी भी बयान को उस अहद के समाजी पस मंज़र में रख के देखना चाहिए। कायदे आज़म या पाकिस्तान क्यों बना या ग्यारह अगस्त की तकरीर क्या थी, इसकी इंटरप्रिटेशन ना मौलवी करेंगे, ना इश्तियाक साहब करेंगे, ना कोई और करेगा। इसकी इंटरप्रिटेशन उस ज़माने का सियासी उर्फ करेगा, उस ज़माने की हरकियात करेंगी, उस समाज।
तो क्या उन्होंने की?
जी अब मैं अर्ज़ करता हूँ, दुनिया के अंदर जब उस वक्त तकसीम हो रही थी तो जिस उसूल पर तकसीम हो रही थी, ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि बरतानिया ने उस उसूल के तहत तकसीम की और उसकी स्पिरिट यही थी कि जो जहां मौजूद है वो वहां पर आज़ाद होना चाहिए। कायदे आज़म का आप पूरा अगर लाए अमल देखें तो वो कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमारी एक शनाख्त है।
जिस तरीके से किसी कौम पर कोई कौम की तारीफ सादिक आती है, उस लिहाज से हम भी एक कौम हैं, लिहाजा हमें नेशन स्टेट के उसूल पर खित्ता अर्ज़ को अलग करने की इजाज़त दें। ये बात है। इससे पहले जो कैबिनेट मिशन प्लान हुआ उस पर उनकी आमादगी की वजूहात क्या थी, इस पर गौर करना चाहिए। वो इस चीज़ को अपना रहे थे, समझ रहे थे कि ये महज तकसीम इस बिना पर नहीं है, वरना तो आप देखिए कि जो उसूल था जिस पे तकसीम हो रही थी वो तो ये था ना कि भाई अक्सरियत है हिंदुस्तान में हिंदुओं की, तो अक्सरियत के जबर के तहत हम जो अपने कौमी तशख़्ख़ुस रखते हैं वो बर्बाद हो जाएगा। तो फिर सवाल ये है कि फिर तो ये तज़ाद पर मबनी तकसीम हुई कि हम अक्सरियत के खिलाफ यहाँ खड़े हुए हैं और दूसरी जगह पे अक्सरियत ही के ज़ोर पे अपना उसूल मनवा रहे हैं। तो कायदे आज़म एक उर्फ और एक अहद के अंदर बात कर रहे थे। वो बात जो 11 अगस्त की तकरीर है उसका भी पूरा पस मंज़र सामने रख के देखें। यहाँ एक और नुक्ता मैं बताता हूँ आपको जो बिलउमूम गलतफहमी का बायस बनता है, वो सियासत है। हमारे यहाँ जब कोई चीज़ सियासी बयानिया बन जाता है तो उसके अंदर हर सतह की लीडरशिप उसको एक्सप्लॉइट करती है। ये बात हकीकत है कि उसूल यही था, नज़रिया यही था, लेकिन जब तकसीम हुई तो बिटवीन द लाइंस मुसलमानों की भी ये ख्वाहिश थी, और ये दुनिया के हर कौम की ख्वाहिश होती है कि वो उस तफव्वुक की जिबिल्लत को, उस बरतरी को यहाँ भी सामने लाएं। तो पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये कलमे तकसीम से पहले जलसों में लगने शुरू हो गए थे, ये बातें कर रहे थे, और हमारे पॉलिटिकल लीडर्स किसी सतह पर इस तजाद को गवारा भी करते थे, उसकी अपनी मसलहतें थी उनके नज़दीक कि इस वक्त अगर हम इसको ठीक करने लग जाएंगे तो फिर तो हमारा असल मुकदमा ही कमज़ोर हो जाएगा, खुद हमारी कौम की शिराज़ा बंदी होगी। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ये उसूल कि नेशन स्टेट के उसूल पर तकसीम हो रही है, सब बराबर के शहरी होंगे, जमहूरी रिवायात अपनाई जाएंगी, कायदे आज़म कहें तो हमें नज़र आता है, लेकिन कायदे आज़म ने भी उसको नज़रिया बनाकर अवाम में फैलाया हो, या कायदे आज़म की जो टीम थी या मुस्लिम लीग थी, वो सब इसके कायल थे। ये बात हकीकत है कि जैसे ही मुल्क आज़ाद हुआ तो हमने देखा कि वो जिस चीज़ के कायल थे उसका फिर इजहार उन्होंने उसमें कर दिया। लेकिन कायदे आज़म इस मामले में किसी जगह पर उसूल में इबहाम में खड़े हुए हैं या जिस बिना पर तकसीम हो रही है उस पर सवाल नहीं उठाया जा सकता।
तो ये तो ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हुआ ना फिर।
नहीं, ये कॉन्ट्रडिक्शन
कि उन्होंने कि उन्होंने दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर मुल्क को तकसीम किया और बाद में ये कहा कि जी अब चूंकि हमें पाकिस्तान मिल गया है और हम यहाँ पे जितने भी लोग रहते हैं वो सब बराबर के शहरी होंगे। बराबर के शहरी कैसे होंगे जब नारे लगवाए हैं पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो वो जो लाखों करोड़ों मुसलमान हैं वो जो हिजरत कर रहे हैं वो तो इस उम्मीद में कर रहे हैं कि जी वहां पर अल्लाह का निज़ाम होगा और यहाँ पे इसीलिए हमें वहाँ यहाँ से माइग्रेट करके वहां जाना चाहिए। तो वो निज़ाम अगर उन्हें वहां जाके कोई कहे कि नहीं जी तुम तुम जो मर खप गए, तुमने जो अपने अपने घर वालों को, परिवार वालों को छोड़ के आधा तुम जिस हालत में आए हो यहाँ पे दस चले थे उसमें से मुमकिन है दो ही यहाँ पहुंचे हो, अब हमारा निज़ाम तो वही होगा जो हिंदुस्तान का है, तो फिर पाकिस्तान क्यों बनाया था?
जी बिल्कुल सही बात है, यानी ये उसूल में बिल्कुल सही सवाल है आपका। इसीलिए आप देखिए कि उस ज़माने में जो उस ज़माने की हरकियात को जानने वाले लोग थे, मसलन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उन्होंने ये सवाल उठाया कि भाई ये जिस उसूल पे आप तकसीम कर रहे हैं उस उसूल को फिर आप उसकी एसेंस में अपनाएं। वो एसेंस में अपनाने का अमल पाकिस्तान की हद तक शायद किसी हद तक हो जाता अगर कायद आज़म को कुछ और वक्त मिलता, वो अपने इस नज़रिए को आगे बढ़ाते, दस्तूर में उसकी रिफ्लेक्शन होती, जो लोग वहाँ से आ गए थे या मिसाल के तौर पे जो लोग यहाँ पर हिंदू मौजूद थे उनके साथ ये मामला होता। लेकिन हमने देखा कि कायद आज़म को फिर वक्त भी नहीं मिला और वो जो पूरा उसूल था, यानी इसको आप अगर आज बैठ के तज्जिया करेंगे कि क्या तकसीम होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी, उस पर तो दस राय हो सकती है, मेरी भी एक राय होगी, आपकी भी राय होगी। हम तो बात इस पे कर रहे हैं कि एक मामला हुआ, वो हुआ तो वो जिस उसूल पर हुआ, हम ये देखते हैं कि इतलाक में वो अमलन नज़र नहीं आता। तो मैंने तो नफ़ी यहाँ से शुरू की कि जिस बुनियाद पर तकसीम हुई थी हमारे मुल्क में तो दस्तूर की सतह पर उसकी नफ़ी कर दी गई और कायद आज़म के फ़ौरन बात कर दी गई। आप इसमें अगर कायद आज़म को मुर्द इल्ज़ाम ठहराना चाहते हैं कि उनको कुछ काम करने चाहिए थे, तो मुझे इसमें कोई शुबा नहीं है, यानी मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं है। लोग सवाल करें, कायद आज़म को पैगंबर नहीं है, कायद आज़म के हर इकदाम पर सवाल भी हो सकता है और कायद आज़म के हर अमल पर तनकीद भी हो सकती है। लेकिन जिस चीज़ की तरफ मैंने तवज्जो दिलाई वो ये है कि लोग बाद में जो आइन में उन्होंने तब्दीलियां की उसको वो ये कहकर अखज़ करते हैं कि ये तो असल में मुल्क इसलिए बना था, तो वो मैंने ये कहा कि असल में इसलिए नहीं बना था। इसका फैसला किसने करना है? जिन्होंने मुल्क तकसीम किया है उनसे जाकर पूछें क्या उन्होंने इस उसूल पे तकसीम किया था कि मुसलमान वहां पर अपनी हुकूमत बना ले, वो तो इसकी नफ़ी करेंगे। और इब्तिदा में जी
चले आगे बढ़ते हैं, क्या पाकिस्तान में आज भी दो कौमें आबाद हैं?
पाकिस्तान में तो मुख्तलिफ कौमें आबाद हैं। अगर आप कौमियत की कोई तारीफ़ करते हैं, रंग के नस्ल पर भी, नस्ल की बुनियाद पर भी, मज़ाहिब की बुनियाद पर भी कौमें तो मुख्तलिफ आबाद हैं। लेकिन
आप ही की आप ही की बात को मैं आगे बढ़ाते हुए ये कहूँ कि जैसे आपने अपने बहुत सारे प्रोग्राम्स में और इस प्रोग्राम में भी थोड़ी बहुत बात की कि नेशन स्टेट का दौर है और नेशन स्टेट के दौर में एक जोग्राफियाई हुदूद के अंदर रहने वाले लोगों को एक कौम करार दिया गया है। मसलन आप किसी भी मज़हब के मानने वाले हों, अगर आप अमेरिका में आबाद हैं तो आप अमेरिकन हैं। आप आप हिंदुस्तान में रहते हैं, आप मुस्लिम हों, सिख हों, आप कोई भी आपका आपका मज़हब हो, आप हिंदुस्तानी हैं। तो पाकिस्तान के अंदर भी आज गैर मुस्लिम रहते हैं, तो फिर आज वो वो भी उतने ही पाकिस्तानी हैं जितना कि कोई दूसरा वहां पे रहने वाला मुसलमान पाकिस्तानी है। तो फिर आज अपने बच्चों को दो कौमी नजरिया पढ़ाना कहाँ तक दुरुस्त है?
यही वो जो दो कौमी नज़रिया पढ़ाया जाता है वो असल में तकसीम की तारीख़ के पस मंज़र में पढ़ाया जाता है और उसमें ये बताया जाता है कि ये सारा अमल क्यों हुआ। यानी मैं इस पर बहस कर सकता हूँ आपसे, आप मुझसे बहस कर सकते हैं, इख्तलाफ कर सकते हैं कि दो कौमी नज़रिया ठीक था या ठीक नहीं था।
और ख़ुद मुसलमानों के अंदर बड़े अकाबिर उलमा में ये बहस रही है। इसी बुनियाद पे हम देखते हैं कि मुसलमानों की जो ज़हानत थी वो इससे मुख्तलिफ जगह पे खड़ी हुई और उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। ख़ुद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद इसकी मिसाल हैं, कांग्रेस की पूरी लीडरशिप वो इस जगह पर नहीं खड़ी हुई थी कि इसको वो एक्सेप्ट करे। लेकिन पाकिस्तान में हुआ क्या, ये क्यों पढ़ाया जाता है? इसलिए पढ़ाया जाता है कि जब शुरू में इस पूरे तसव्वुर की नफ़ी कर दी गई दस्तूर की सतह पे, जमहूरियत की भी नफ़ी हो गई, नेशन स्टेट के उसूल की भी नफ़ी हो गई, तो अब आपने अपनी कौम को कोई बयानिया तो देना है। तो बयानिया आपने ये दिया कि वहाँ पर हिंदू थे, यहाँ पर हमने अपनी रियासत उनकी ताकत से आज़ाद होकर बनाई है, लिहाजा भी रियासत हमारी मिल्कियत है, हमारी मिल्कियत है, तो हम इस मिल्कियत में <coughs> किसी दूसरे को शरीक नहीं करेंगे। तो हमारे यहाँ जो इस वक्त दो कौमी नज़रिया पढ़ाया जाता है उसके पीछे ये नफ्सियात है। हम दुनिया को ये मैसेज देते हैं, अपनी कौम के बच्चों को ये मैसेज देते हैं कि ये हमारी मिल्कियत है, ये रियासत बतौर मुसलमान के, जिसकी हम उसूल में नफ़ी करते हैं। और मैंने जैसे कि अर्ज़ किया कि हमारे यहाँ ये बड़ा नुकसान हुआ कि हमने जिस बुनियाद पे तकसीम हुई थी उसको दस्तूरी सतह पर नहीं माना, और जब नहीं माना तो फिर ये उसके सारे समरात हैं। बल्कि इससे आगे बढ़ के मैं आपसे कहूँ कि जब हमने ये फैसला कर दिया कि मुसलमानों की रियासत है, तो आगे बढ़ के फिर हमने ये भी किया कि मुसलमान कौन होता है कौन होता है ये भी हम असम्बली की सतह पर तय करेंगे।
हम्म।
फिर हमने बड़ी पैमाने पे लोगों को दस्तूर की सतह पर गैर मुस्लिम करार दे दिया। ये देखिए, ये वो फ़र्क पैदा होता है कि जब आप रियासत की सतह पर मजहब को अपना देते हैं। मैं एक शख्स हूँ, मैं एक नुक्ता नज़र रखता हूँ, मेरी नज़र में फला आदमी गैर मुस्लिम होगा, मुझे यह हक है मैं राय रखूँ। लेकिन जब मैं रियासत की सतह पर यह कानून बनाता हूँ कि फला गैर मुस्लिम है और जो उसको गैर मुस्लिम नहीं मानता वो भी गैर मुस्लिम है, और इससे आगे बढ़ के वो शख्स भी अपने आप को कहे कि तुम मैं गैर मुस्लिम हूँ, तो ये वो परसिक्यूशन है जब आप मजहब और रियासत को एक कर देते हैं। लिहाजा नेशन स्टेट का जो उसूल था और उसके तहत जो जमहूरी हुकूमत बननी थी उसमें रियासत की सतह पे मजहब की कोई इंटरफेरेंस नहीं हो सकती, लेकिन हमारे यहाँ हुई बदकिस्मती से, और फिर उसके नताइज भी हमने भुगते।
तो आपके मुताबिक, मैं थोड़ा खुल के इसको थोड़ा बयान कर दूं, आपके मुताबिक जो अहमदीज पाकिस्तान में रहते हैं उनको नॉन मुस्लिम डिक्लेयर करना ये स्टेट का काम नहीं था। जैसा आपने कहा कि स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होना चाहिए था, स्टेट के लिए तमाम शहरी बराबर होते हैं। शायद यही वजह है कि आपको और गांधी साहब को बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ता है पाकिस्तान के अंदर से। आपकी इस बयानिए को तक़वियत देने वाले पाकिस्तान में कितने लोग होंगे?
<laughs> देखिए, जहाँ तक आपका उसूली सवाल है उसका तो दो टोक जवाब है।
हम्म।
रियासत को कोई हक नहीं है कि वो मेरे पर्सनल मामलात में, मेरे बिलीफ्स में, मेरे नज़रियात के बारे में ये फैसला दे कि मैं अपनी क्या शनाख्त कायम करूं, उसका सिरे से इसका कोई ताल्लुक ही नहीं है। रियासत में कानून की बुनियाद सिर्फ दो चीज़ों पर होती है, किसी की हक़ तल्फी हो रही होगी, किसी की जान माल आबरू के ख़िलाफ़ ज़्यादती हो रही होगी, उस पर रियासत कानून बनाएगी। इसके अलावा उसकी जुरिस्डिक्शन ही नहीं है कि वो ये तय करे कि मैंने क्या पहनना है, मेरे क्या नुक्ता नज़र होंगे, मेरी क्या शनाख्त होगी, ये फैसला मैंने करना है। तो इस पर तो दो टोक जवाब है कि बिल्कुल, और ये बात अक्ल भी कहती है, इल्म भी कहता है, और ख़ुद हम जब अपनी दीन की इंटरप्रिटेशन बयान करते हैं तो उसके मुताबिक भी ये बात वाज़ेह हो जाती है कि इस मामले में इनहराफ हुआ और इस इनहराफ के बड़े शदीद नताइज हैं जो हमारी नस्लें भुगत रही हैं और आगे भी भुगतेंगी।
जी।
ये पहले सवाल का जवाब है। दूसरी जहाँ तक बात है कि कितने लोग हैं जो पाकिस्तान में इस बात को तस्लीम करते हैं, बहुत कम लोग हैं, ये हकीकत है। इसलिए कि हमने पाकिस्तान बनने के बाद से जो हमारी सियासी लीडरशिप थी उसने पूरी कौम को मैसेज दिया कि मुल्क मुसलमानों की मिल्कियत है, और जब आपकी कोई चीज़ मिल्कियत बनती है तो फिर आप वही काम करते हैं। आपने एक दुकान खोली हो ना, और उस दुकान का एक नाम आप रखें और आपके साथ कोई और वो दुकान खोल के वही नाम रख ले और सौदा मुख्तलिफ हो, तो फिर आप कहते हैं कि भाई ये मेरी हक़ तल्फी है, ये मेरी शनाख्त पर हमला है, लिहाजा मैं इसकी दुकान बंद करवाऊंगा। तो यही काम हमने किया। हमने ये कहा कि भाई ये कॉपीराइट है हमारा इस्लाम, लिहाजा इस्लाम अहमदी हजरात के बारे में ये बात पेश नज़र रहे कि मैं अपने दीनी नुक्ता नज़र के लिहाज से उन्हें बिल्कुल एक डिविएट फ़िरका समझता हूँ। मैं समझता हूँ कि जो मजहबी इस्लाम के नज़रियात हैं वो उससे मुख्तलिफ जगह पे खड़े हुए हैं, उनके हम नज़रियात के कुफर को, उनके अंदर जो जो खराबियाँ पाई जाती हैं बयान भी करेंगे, लेकिन मुझे ये कोई हक नहीं है कि मैं उनके बारे में ये फैसला करूं कि तुम अपने आप को ये कहो। लेकिन हमारी सियासी लीडरशिप ने ये फैसला किया, लिहाजा वहां पर अक्सरियत के भी यही राय है। आप अभी भी चले जाएं पाकिस्तान में, अक्सरियत इसी राय की तायीद करती है।
जी। बहुत खूब। बहुत खूब। एक सवाल मैं आपसे पूछना भूल गया, वो दो कौमी नज़रिए के हवाले से। आपने कहा कि सिर्फ तारीख की सतह तक हम अपने बच्चों को ये पढ़ाते हैं कि ये रियासत वजूद में आई इस इस नज़रिए की बुनियाद पर। तो आज जब पाकिस्तान के अंदर आप अपने बच्चों को पढ़ाएँगे कि देखें जी, दो कौमी नज़रिया ये है, हिंदू और मुसलमान दो अलग-अलग कौमें हैं, इन इनके हीरोज़ अलग हैं, इनकी तारीख अलग है, इनका खाना-पीना अलग है, ये कभी साथ में नहीं रह सकते। इसका असर आपके अपने मुआशरे पर क्या पड़ेगा? वो जो लाखों के अंदर गैर मुस्लिम और ख़ास तौर से हिंदू जो पाकिस्तान में रहते हैं, क्या आपको नहीं लगता कि इस बयानिए के चलते और बच्चों के अंदर ये तालीम देने से उनके लिए गैर मुस्लिम्स के दिल में मुस्लिम्स के लिए गैर मुस्लिम्स के दिल में, ख़ास तौर से जो हिंदूज़ हैं, उनके लिए एक तअस्सुब, एक नफ़रत का जो आंसर है वो उनके दिल में बिठाया जाएगा?
जी, जिस तरह पढ़ाया जाता है उससे तो बैठता है, इसमें कोई शुबा नहीं है। लेकिन अगर आप किसी कौम की अपनी बुनियादों को महज़ तारीख़ी मुताले के तौर पे बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो उसमें कोई हर्ज की बात नहीं। मसलन आज अमेरिका में रहते हैं, यहाँ पर सब जानते हैं कि जो स्पेनिश यहाँ पर आबाद हैं उनकी सिविलाइजेशन हमसे मुख्तलिफ है, उनकी तहज़ीब मुख्तलिफ है, उनके म्यूज़िक का टेस्ट मुख्तलिफ है, उनकी गेम्स की चॉइसेस मुख्तलिफ है, उनके लीडर्स मुख्तलिफ हैं, उनकी ज़ुबान हमसे मुख्तलिफ है, उनकी शक्ल हमसे मुख्तलिफ। यही मामला अफ्रीकन अमेरिकन का है। तो सोसाइटी के अंदर ये होता है, दुनिया के अंदर भी ये होता है। ये मसला कब बनता है? ये मसला उस वक्त बनता है कि जब आप किसी ख़ास नज़रिए के तहत ये बच्चों को तारुफ करा रहे होते हैं। तो हमारे यहाँ ये बदकिस्मती है, आप तारुफ कराएं मुसलमानों मुसलमान बच्चों को कि जी हम सब पहले हिंदुस्तान में आबाद थे और वहाँ पर मुख्तलिफ कौमें रहती थी, लेकिन हमें ये महसूस हुआ कि हमारी कौम अपने नज़रियात के लिहाज से, अपनी तहज़ीब के लिहाज से, अपने कल्चर के लिहाज से मुख्तलिफ है। तो हमारे बानियों ने उस ज़माने के अंदर दुनिया के अंदर इस उसूल को माना जा चुका था, तो हमने ये कहा कि हम भी हर तारीफ़ पर जो कौम की होती है पूरा उतरते हैं, लिहाजा हमें अलग मुल्क दें। तो आज हम यहाँ पर आबाद हैं, इस उसूल पर आबाद हैं कि यहाँ पर और भी कौमें होंगी, हम उनका एहतराम करेंगे। तो इस उसूल पर आप नज़रिए पढ़ाइए, कोई मसला नहीं है, लेकिन हम इस उसूल पर नहीं पढ़ाते। हम इस उसूल पर पढ़ाते हैं कि दो कौमें आबाद थीं और उस कौम को असलन हक हुक्मरानी नहीं हासिल था। हमने हज़ार साल उन पर हुकूमत की थी, ये तो उनकी तादाद बढ़ी हुई थी, अंग्रेज़ आ चुके थे, तो हमें ये महसूस हुआ कि अंग्रेज़ों के जाने से पहले तकसीम कर लें, वरना ये अक्सरियत की बुनियाद पर हम पर गलबा हासिल कर लेंगे। तो ये नुक्ता नज़र हम पढ़ाते हैं। इस पस मंज़र में दो कौमी नज़रिया ज़ेर बहस आता है जिसके बड़े मौलिक नताइज हैं। यानी वो नताइज ये हैं।
आप क्या समझते हैं दो कौमी नजरिया ठीक था?
देखिए, अगर आप मेरी ज़ात की हद तक पूछते हैं तो मैं इस उसूल को दुरुस्त समझता हूँ जो इस वक्त अमेरिका में है, जो इस वक्त बाकी रियासतों में है, जहाँ पर अक्सरियत गैर मुस्लिमों की आबाद है और वहाँ पर अगर जमहूरी उसूल को अपना लिया जाए तो कोई प्रॉब्लम पैदा नहीं होती। लेकिन हिंदुस्तान में जो राय तकसीम से पहले लोगों की थी, आप अगर नतीजे के एतबार से देखें, नतीजे के एतबार से मैं कह रहा हूँ, अमली हकायक, ज़मीनी हकायक क्या थे, ज़ाहिर बात है माजी के अंदर जाके हम उसको रिवर्स तो नहीं कर सकते, लेकिन नतीजे के एतबार से ये बात ठीक है कि जो कुछ तकसीम के बाद फसाद पैदा हुआ और आज भी दुनिया उसको भुगत रही है, वो अगर ना होता तो इसमें मुसलमानों की भी बेहतरी थी और आलमी अमन की भी बेहतरी थी।
तो आप ये कह रहे हैं कि दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर जिस तरह से तकसीम हुई वो गलत है, लेकिन तकसीम हुई वो ठीक है।
यानी तकसीम एक अमली हकीकत थी। देखिए, ठीक और गलत का फैसला हम आज बैठ के नहीं कर सकते, क्योंकि उस ज़माने की जो सियासी समाजी हरकियात होती हैं उसका आप मुस्तकबिल में बैठ के माजी का तज्ज़िया नहीं कर सकते। हाँ, ये ज़रूर कह सकते हैं हम कि अगर मुसलमान लीडरशिप वहाँ रहने का फैसला कर लेती तो फिर इस बात का इम्कान था कि जो दुनिया में मॉडल्स मौजूद हैं जमहूरी उसूल पर हम उसको अपनाते। तो हमने उसको वहाँ पर फैसला नहीं किया तो कम से कम अपने मुल्क में कर लेते। तकसीम हो गई थी तो उस नज़रिए को वहाँ तो अपना लेते, वहाँ भी नहीं अपनाया गया। तो हम ये कहते हैं कि जो काम वहाँ किया जा सकता था हिंदुस्तान में नहीं किया गया।
जी।
चलिए मान लीजिए आपको ये महसूस हुआ कि भाई ये काम वहाँ पर नहीं हो सकता और हिंदू अक्सरियत हमारे साथ वही मामला करेगी जो मुसलमानों ने बाद में किया, तो आप अपने मुल्क में तो कम से कम कर लेते। तो तकसीम होती या तकसीम ना होती, ये तो अमली लिहाज से मामलात ने बताया कि होने के बाद भी वो नतीजा हासिल नहीं हो सका। अगर नहीं होती तो क्या मामलात होते, ये तारीख का मौजू।
मैं ये समझता हूँ कि तक़सीम का सबसे बड़ा नुकसान अगर किसी को हुआ है, वो है इस बर्रे-सग़ीर के मुसलमानों को, कि वो Hindustan Pakistan और बांग्लादेश के अंदर डिवाइड हो गए। और आज अगर एक कोई एक यूनाइटेड इंडिया होता तो मुसलमान 20-25 करोड़ हिंदुस्तान का इतना ही जो है कमोबेश पाकिस्तान का भी होगा मेरे ख्याल से और 15 करोड़ वहाँ का, तो ये 65 करोड़ के करीब आबादी है। अगर 100 करोड़ हिंदू भी है आपके सामने तो आप आप टक्कर देने की हैसियत में थे। आज अगर किसी को सबसे ज़्यादा कोई डिवीज़न का आज कोई अगर कोई सबसे बड़ा कोई नुकसान उठा रहा है तो वो तो मुसलमान है, कि उन्होंने अपनी एक पॉलिटिकल फोर्स बन के वो उभर सकते थे। 1000 साल उन्होंने हुकूमत की और जब बात आई जमहूरियत की और वन मैन वन वोट की तो उन्होंने कहा कि जी हम तो इनके साथ नहीं रह सकते क्योंकि हम एक अलग कौम है। क्या हिंदुओं ने कभी एतराज़ किया इस बात पे कि हम बहादुर शाह ज़फ़र को जो है अपना शहनशाह नहीं मानते, जबकि अठारह सौ सत्तावन की जो पहली जंग आज़ादी है वो तो लड़ी ही उनकी लीडरशिप के अंडर थी। उस वक्त के जितने भी राजे महाराजे थे हिंदुओं के, उन्होंने सबने इस बात को तस्लीम किया था कि ये शहनशाह हिंदुस्तान हैं। तो खैर ये भी एक तारीख है। मैं चाहता हूं कि हम थोड़ा सा इससे आगे बढ़ें। हिंदुस्तान के मुसलमानों के हालात को आप किस तरह से देखते हैं?
देखिए, जो तस्वीर सामने आती है हिंदुस्तान के मुसलमानों की, मीडिया के ज़रिए, अखबारात के ज़रिए या मेल मुलाकातों के ज़रिए, वो तस्वीर तो काफ़ी तशवीशनाक तस्वीर है। उसमें मुसलमानों को जिस तरीके से उनके नज़रियात पर अमल करने की आज़ादी होनी चाहिए है, वो आज़ादी हिंदुस्तान में हमें नज़र नहीं आती। मुसलमान ये समझते हैं कि उनको गाय, मिसाल के तौर पे आप एक मिसाल ले लें, यानी मैं एक मुल्क में रहता हूँ, मैं वहाँ पर बराबर का शहरी हूँ, मुझे रियासत ने आज़ादी दी है कि मैं अपने नुक्ता नज़र के ऊपर अमल दरामद करूँ अपनी ज़ात की हद तक, तो उस पर मुझ पर समाज की सतह पे, कानून की सतह पे, रियासत की सतह पे कोई कदगन नहीं होनी चाहिए।
इसकी वजाहत करें थोड़ी। हम्म।
लेकिन मैं अगर कुर्बानी करना चाहता हूँ गाय की, तो मुझे किस उसूल पर रोका जाता है एक जमहूरी, एक आज़ाद, एक सेकुलर मुल्क के अंदर, एक ऐसे मुल्क के अंदर जिसका दस्तूर मुझे ये प्रोटेक्शन देता है कि मैं आज़ाद हूँ अपने मजहबी नज़रियात के बारे में। आप अगर वहाँ पर ये उज़र पेश करते हैं कि जी मुसलमान अगर कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो हमारे नज़दीक गलत है, तो फिर तो वो सारा का सारा उसूल आप यहाँ पर भी मान लें पाकिस्तान में कि अहमदी अगर कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो हमारे नज़दीक गलत है तो फिर हम उन पर पाबंदी लगाएंगे। रियासत के अंदर जान माल आबरू के खिलाफ ज़्यादती और किसी की हक़ तल्फी, इसके अलावा कोई मुस्बत इक़दामी कानून मेरे खिलाफ नहीं बनाया जा सकता। तो हिंदुस्तान में अगर किसी को गाय अजीज़ है तो वो उसको अजीज़ है, उसका पूरा तसव्वुर है। यानी हिंदुस्तान के मुसलमान पलट के हिंदुओं से ये मुतालबा करें कि भाई आप शिर्क करते हैं, आप ईश्वर के साथ, कायनात के पालनहार के साथ कुछ साझी, कुछ सबॉर्डिनेट, उसके कुछ साथी गर्दानते हैं, तो मेरे नज़दीक ये शिर्क है और ये एक आफाकी बुराई है, आलमी अखलाकियात के ख़िलाफ़ है, तो मैं तो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। लिहाजा आप कल से शिर्क मत कीजिएगा, बुतों की पूजा मत कीजिएगा, मंदिर बंद कर दें, एक खुदाए मुवाहिद को माने। तो ये मैं अगर करूँगा तो ये बेवकूफ़ी होगी, ये गलती होगी। तो हम ये देखते हैं कि हिंदुस्तान में काफ़ी जगहों पर मुसलमानों के लिए ये मसला पैदा हुआ, और पैदा क्यों हुआ, अब आते हैं उसी उसूली सवाल के ऊपर जो आपने पहला सवाल पूछा था। हमारे यहाँ दस्तूर की सतह पर हुआ, हिंदुस्तान के अंदर इतलाक की सतह पर हुआ। यानी दस्तूर तो बिल्कुल एक जगह पे पड़ा हुआ है, लेकिन जो वहाँ की सोसाइटी है,
दस्तूर का मतलब मैं समझता हूँ, मुझे इतलाक का मतलब थोड़ा बता दें प्लीज।
एप्लीकेशन, एप्लीकेशन में, यानी हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में ही तब्दीली कर दी तो फिर उसके बाद उसके नताइज सामने आए।
एप्लीकेशन, ठीक है।
हिंदुस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन तो जगह पर खड़ा हुआ है, लेकिन एप्लीकेशन में इस उसूल को नहीं माना गया कि ये हिंदुस्तान हिंदुओं की मिल्कियत नहीं है। जिस तरह पाकिस्तान में इस उसूल को नहीं माना गया कि पाकिस्तान मुसलमानों की मिल्कियत नहीं है। तो ये जो पूरा नजरिया है,
हिंदुओं का ये मानना है कि हमारे मजहबी इमोशंस हर्ट होते हैं जब कोई गाय की कुर्बानी करते हैं। आपका ये कहना है कि हिंदुओं के मजहबी जज्बात इससे बिल्कुल भी हर्ट नहीं होने चाहिए। ये ये जो पूरा कॉन्सेप्ट है ये बेबुनियाद है। आप थोड़े प्लीज इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें डिटेल।
बिल्कुल बिल्कुल मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि हिंदुओं के मजहबी इमोशंस हर्ट नहीं होने चाहिए। क्यों नहीं होने चाहिए? उनको ये समझना चाहिए कि किसी भी चीज़ के बारे में जो इमोशंस होते हैं वो एक सिस्टमेटिक मीडियम ऑफ नॉलेज में डेवलप होते हैं। मैं पहले ये मानता हूँ कि गाँव माता क्या है, उसकी खिदमात क्या है, कैसे उसने धरती को बचाया था, तब जाके मैं उसको ये तकद्दुस और ये हैसियत देता हूँ, तब मेरे उससे जज्बात वाबस्ता होते हैं। एक दूसरा आदमी उसूल में उसकी इस हैसियत को तस्लीम नहीं कर रहा तो उसका ये तकद्दुस, उसका ये एहतराम उसके दिल में कैसे पैदा होगा? तो मुसलमान कैसे इस बात को तस्लीम करें कि भाई गाय की वही अहमियत है जो एक हिंदू के जहन में। हिंदू तो उससे पहले पूरा नजरिया मान चुका है गाय के बारे में, मैं तो वो मानता नहीं हूं उसूल में। तो जब मैं उसूल में एक चीज को नहीं मानता तो आप मुझसे कैसे मुतालबा कर सकते हैं? ये ऐसे ही है कि मैं अमेरिका में बैठा हूँ इस वक्त, मैं यहाँ पर जाके अमरीकियों से मुतालबा करूँ कि मेरे जज्बात हर्ट होते हैं, मेरी किताब, मेरा कानून, मेरा दस्तूर, मेरी तहजीब, मेरी तारीख सब ये कहती है कि ईसा अलैहिस्सलाम यानी मसीह जीसस जो हैं वो तो अल्लाह के एक बंदे थे, वो तो खुदा का परतौ नहीं है।
जी।
तो आप जब उनको जीसस गॉड कहते हैं तो मेरी बड़ी हक तल्फी होती है, मेरे बड़े जज्बात जो हैं वो मजरूह होते हैं। लिहाजा आज के बाद आपने मसीह अलैहिस्सलाम को खुदा का जसदी ज़हूर या खुदा का परतौ या खुदा के साथ किसी ताल्लुक का इजहार नहीं करना, क्योंकि ये तो मेरे नज़दीक शिरक है। तो क्या ये मैं कहने की पोजीशन हूँ?
हम्म।
अच्छा, इससे आगे बढ़ के मैं बात करता हूँ। हिंदू यहाँ मौजूद हैं इस वक्त, अमेरिका में, बरतानिया में, कनाडा में, दुनिया के बेशुमार मुल्कों में, कहीं पर उन्होंने आगे बढ़कर ये कहा है कि ये जो गोरे गाय ज़बह करके बर्गर किंग का बर्गर बनाते हैं, मैकडोनल्ड्स बर्गर, गाय नहीं ज़बह होनी चाहिए यहाँ।
हम्म।
हमारे हमारे जो तसव्वुरात हैं वो हट होते हैं। ये अमेरिका में क्यों नहीं कहते? यानी अमेरिका में लाखों की तादाद में हिंदू आबाद हैं, बरतानिया में लाखों की तादाद में हैं, बाकी जगहों पर हैं, वहाँ ये मुतालबा क्यों नहीं करते रियासत से कि जी गाय की पाबंदी, कुर्बानी पे पाबंदी होनी चाहिए, गाय को मत काटें, क्यों नहीं करते? मेरा सवाल है आपसे। इसलिए नहीं,
बड़ा जबरदस्त सवाल है और मैं समझता हूं कि ये हिपोक्रेसी है हिंदुओं की कि वो अमेरिका के अंदर बैठ के ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, बर्तानिया, हर वेस्टर्न सिविलाइजेशन वाले मुल्क में बैठ के इस चीज का कभी मुतालबा नहीं करते। ये सीधी सीधी मुनाफ्कत है, हिंदी में कहें दोगलापन है। पर ये ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए।
देखिए क्यों है इस, उसकी वजह ये है जी जी।
मैं आप आपने जो कहा है आपकी बात से सौ फीसद मैं मुत्तफिक हूं, सहमत हूं। अब यही बात अगर मैं ये कह दूं, पाकिस्तान के अंदर अभी हाल ही में आप एक टेलीविजन शो में थे, मैं आपके आपका जो भी मुझे आप वीडियोस भेजते हैं मैं बड़ा गौर से देखता हूं जी उनको, तो वहां पर भी ये सवाल उठाया गया था जिसका जवाब आपने दिया और ले दे के यही बात आपने की जो आपने यहाँ कही है। तो फिर हम ये सवाल पूछते हैं कि भाई पाकिस्तानी कौन होते हैं हमसे ये पूछने वाले, जब उनके अपने मुल्क में वहां पे मसीह बिरादरी रहती है, बहुत बड़ी है, 40-50 लाख के करीब है, पाकिस्तान के अंदर क्या उन्हें पोर्क फ्रीली अवेलेबल है? क्या वो खंजीर का, सूअर का गोश्त उस तरह से खा सकते हैं क्योंकि उनके मजहब में उस चीज की आजादी है? तो उसका जवाब ये है कि पाकिस्तान में जी मुसलमान हम हम अक्सरियत में हैं और हम इस चीज को गलत मानते हैं, इसलिए गैर मुस्लिम भी नहीं खा सकते। तो ये जो ब्रूट मेजोरिटेरियनिज्म है ये पाकिस्तान में ही नहीं, ये हिंदुस्तान के अंदर भी हो रहा है। और शायद ये मैं समझता हूं कि कहीं ना कहीं पे उस एक्शन का रिएक्शन है। बात सिर्फ गाय के गोश्त तक नहीं है, बात उसके आगे तक है।
वो और कोई भी मामलात आप ले लें तो पाकिस्तान से जब आवाजें उठती हैं कि नहीं जी गाय हम तो नहीं मानते, आप मानते होंगे इसको कोई पाक पवित्र जानवर हम नहीं मानते, इसलिए हम तो हम तो देंगे कुर्बानी। वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर सूअर की कुर्बानी देना चाहते हैं, उसका गोश्त खाना चाहते हैं, आप भी तो उन्हें नहीं खाने देते।
आप देखिए, सुअर की कुर्बानी तो एक तरफ भाई, हम लोग पाकिस्तान में मुजाहरे कर रहे होते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान आज़ाद नहीं है, उनको गाय की कुर्बानी की इजाज़त नहीं है, लेकिन अपने मुल्क में अपने मुल्क में अगर अहमदी कुर्बानी कर दें, आपको पता है पाकिस्तान के कानून के लिहाज से कैद की सजा है।
हम्म। नहीं नहीं कर सकता वो। अभी डॉन के अंदर आर्टिकल भी आया था इस बार इस बार के केस हुआ है दो चार लोगों पे, हर साल होता है।
तो देखिए, हाँ देखिए, अब ये पूरी बात एक मिसाल से सामने आ गई। इस मिसाल से जो चीज़ समझ में आई वो बात ही समझ में आई कि जब तक समाज का शऊर उस जगह पर पहुंचकर उस हकीकत को तस्लीम ना करे, आप ऊपर से जो कुछ कर दें उसका असर नीचे नहीं आता।
हम्म।
Hindustan Pakistan, ये हकीकत है कि जिस तरीके से मुसलमानों ने वहाँ ताख्त करके, हमला करके एक हज़ार साल हुकूमत की, तो उसका एक रद्द अमल हिंदुओं के दिलो दिमाग में मौजूद था। उस ज़माने की जो उनकी लीडरशिप थी, कांग्रेस की लीडरशिप, उनका एक वर्ल्ड व्यू था, वो दुनिया को देख रहे थे, वो बाहर से पढ़कर आए हुए थे, उन्होंने समझा कि शायद हम ये काम कर दें तो ये दोनों तरफ के लोग इसको हकीकत में तस्लीम कर लेंगे। हम मुसलमान ये समझते थे कि दुनिया में हक हुक्मरानी सिर्फ हमारे पास है, पूरी दुनिया में गैर मुस्लिम हमारे बाजगुजार बन के रहेंगे, हमारे गुलाम बन के रहेंगे। हजार साल हमने यहाँ हुकूमत की है और भी करते अगर मौका मिलता। चलो इस वक्त ये अक्सरियत में है, चलो एक साइड पे मुल्क बना के वहां पे हुकूमत करते हैं, वहां भी नहीं रुके। वैसे आप देखें हमने वहां से भी काफी कुछ किया, अफगानिस्तान की तरफ किया, बाकी जगहों की तरफ किया, तो नफ्सियात तो हुई थी। और वहां पर क्या हुआ, वहां पर यह था कि भाई हमारे ऊपर आके उन्होंने हुक्मरानी की, इतना अरसा हुक्मरानी की, अब हमें मौका मिला है, अक्सरियत में हम हैं, तो इनको कैसे हम इजाजत दें जिन्होंने आकर हमारे यहाँ पर सोमनाथ के मंदिर ढाए थे कि अब ये आज़ादी से हमारे मुल्क में। तो वो जो उसूल था नेशन स्टेट का, उसको दोनों जगह पर नहीं अपनाया गया। हमारी पूरी गुफ्तगू का जो खुलासा है वो एक मिसाल से वाज़ेह होता है। हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन में उसकी नफ़ी कर दी गई और वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन को तो नहीं छेड़ा जा सका, उसकी भी बड़ी वजूहात है क्यों नहीं छेड़ा जा सका, लेकिन वहाँ पर इतलाक में इस बात को नहीं तस्लीम किया गया कि मुसलमान बिल्कुल हिंदुस्तान के वैसे ही बराबर के शहरी हैं जिस तरह मैं यहाँ का एक शहरी।
बराबर का शहरी तो हिंदुस्तान का मुसलमान खुद भी अपने आप को बनाना नहीं चाहता। एक ऐतराज जो हिंदुओं की तरफ से उठाया जाता है कि भाई जब नेशन स्टेट की बुनियाद पर हिंदुस्तान वजूद में आया, एक कॉन्स्टिट्यूशन बना इसका, तो मुसलमानों को भी चाहिए था कि वो उसमें पूरे दिलो जान से उसमें शरीक होते और ये कहते कि हाँ हम मुसलमान हैं लेकिन अब हम हिंदुस्तानी हैं। तो जो कॉमन लॉ है हमारे यहाँ पर जिसके अंदर सिख, हिंदू, पारसी, जैन, ईसाई सारे हैं सिवाय मुसलमानों के। मुसलमान भी तो अपना मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड उन्नीस सौ सैंतीस का अंग्रेज के जमाने का दिया हुआ लेके बैठे हैं और उनसे कोई कह दे कि आप यूनिफॉर्म सिविल कोड का हमारे यहाँ मुतालबा होता है, आपने सुना भी होगा, तो वो कहते हैं नहीं जी हम शरीयत में मदाखलत पसंद नहीं करेंगे। आप नेशन स्टेट में बैठे हैं, अगर आपको शरीयत इतनी ही प्यारी थी तो आपको या तो पाकिस्तान चले जाना चाहिए था जब पाकिस्तान वजूद में आया, और अगर नहीं गए तो इस मुल्क में ये तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि आज नहीं तो कल वो दिन आएगा जब हम सारे मिलकर एक आइन बनाएंगे, यहाँ पे एक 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 यूनिफॉर्म सिविल कोड होगा और उसको उसके अंदर तमाम लोग उसमें शामिल होंगे। मुसलमान आज तक उसमें शामिल नहीं है और उसकी वजह वो ये देते हैं कि जी हाँ ये ये तो सीधी सीधी हमारी शरीयत में मदाखलत है। और हमारे जो दीनी उलमा है उनसे जब ये सवाल पूछा जाता है तो वो और उनसे कोई कोई उन्हें ये कहता है कि जी सिविल मैटर्स में तो आपको शरीयत चाहिए, क्रिमिनल मैटर्स के अंदर आपको इंडियन पीनल कोड चाहिए, वहां पर शरीयत क्यों नहीं लेते हैं? शरीयत अगर एक मुकम्मल जो है कानून है जिसके अंदर कोई तरमीम नहीं की जा सकती, अल्लाह का कानून है, तो फिर ऐसा क्यों है कि सिविल मैटर्स में तो आप शरीयत लेते हैं, क्रिमिनल मैटर्स में जहां पे हाथ काटने की सजा हो या कुछ और हो, सख्त सजा का प्रोविजन हो, वहां पर आप जो है इंडियन पीनल कोड लेते हैं। तो ये भी तो मुनाफ्कत है ना कहीं ना कहीं।
देखिए, इसमें दो चीज़ें हैं, दो को भी समझना चाहिए।
हम्म।
एक चीज़ ये है कि पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार है कि वो किसी चीज़ को कानून का दर्जा दे। जब हम अपनी रियासत में कवानीन बनाते हैं तो कवानीन दो तरह के होते हैं। एक चीज़ है मेरा पर्सनल बिलीफ, वो कोई हिंदू का मुख्तलिफ हो सकता है, किसी मुसलमान का मुख्तलिफ हो सकता है, किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स का मुख्तलिफ हो सकता है। आप रियासत की सतह पे कानून साजी करते हैं तो पहला सवाल ये उठता है उस कानून साजी करने से पहले कि क्या आप किसी के पर्सनल बिलीफ के अंदर मुदाखलत तो नहीं कर रहे, किसी के पर्सनल मामलात में मुदाखलत तो नहीं कर रहे। अगर इस सवाल को वहां पर हल कर लिया जाए तो फिर ये आगे की बहसें ना हो। मैं मिसाल देता हूं आपको, मैं इस वक्त अमेरिका में मौजूद हूँ।
हम्म।
अमेरिका के अंदर इनहेरिटेंस का एक लॉ है, हर स्टेट का अपना एक लॉ है। इनहेरिटेंस के लॉ का मतलब यह है कि जब मैं या कोई शख्स दुनिया से रुखसत होगा तो मेरी जायदाद कैसे तकसीम होगी, इसके लिए रियासत की सतह पर कानून साजी हुई हुई है।
जी जी।
मैं इस कानून साजी को गलत समझता हूँ। क्यों गलत समझता हूँ? इसलिए कि मैं ये समझता हूँ कि मैंने अपना माल अपने दीनी उसूलों के मुताबिक तकसीम करना था। रियासत का ये कोई हक नहीं था कि इस मामले में आकर कोई कानून बनाए। ये कानून मेरी सवाबदीद पे छोड़ देना चाहिए था। हाँ, अगर आप ये कहते हैं कि किसी ने इस बात का ऐलान ही नहीं किया कि वो किस मजहब पर है, अब माल बच गया है तो अब रियासत के उसूल पे तकसीम करे, आप कर लें कानून साजी उसके ऊपर, मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। लेकिन आप ये कहें कि तमाम शहरी मरने के बाद अपनी इनहेरिटेंस ऐसे तकसीम करेंगे, तो ये मेरे पर्सनल मामलात में मुदाखलत है। ये मैं किसी मुसलमान के लिए नहीं कह रहा, किसी मसीही के लिए भी बर्दाश्त नहीं करूंगा, किसी हिंदू के लिए भी बर्दाश्त नहीं करूंगा। अगर हिंदुत्व या हिंदुइज्म या उनके नुक्ता नज़र में इनहेरिटेंस किसी कायदे से तकसीम होती है, तो मैं अमेरिका में उनके हक में आवाज़ उठाऊंगा कि इस लॉ को बदलना चाहिए है, ये पर्सनल मामलात में इंटरफेरेंस है, रियासत का कोई हक नहीं है कि वो इस चीज़ को तय करे। इसी तरीके से मैं तलाक देता हूँ, मैंने तय करना है कि तलाक कैसे दी जाएगी।
हाँ।
आपका कोई हक नहीं है कि आप आकर मुझे बताएं कि तुम्हारे मजहब में सही तलाक देने का तरीका ये है। मैं मजहब की गलत इंटरप्रिटेशन को अपना रहा हूँ। मैं मिसाल के तौर पर यह समझता हूं कि मेरा जिस इमाम पर, मेरा जिस फ़कीह जिसके दलाइल पर इत्मीनान है, मुझे लगता है कि तीन तलाक़ें तीन होती हैं, रियासत का कोई हक नहीं है कि वो आकर कहे कि तीन तीन नहीं होती। इसी तरीके से जो कुछ पिछले दिनों हुआ उस केस के अंदर,
जिस मुझे आपका मेरे ख्याल से आपका पॉइंट आ गया, I I get your point.
आखिरी मिसाल में दे दूं, आखिरी मिसाल में दे दूं, रियासत का कोई हक नहीं है कि वो ये तय करे कि इस्लाम में हिजाब लाजिम है कि नहीं है।
लेकिन
ये फैसला मैंने करना है, आपका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। अलबत्ता आप कोई कानून बनाते हैं कि स्कूल का यूनिफॉर्म ये होगा, तो कानून बनाते हुए ये चीज़ ज़रूर मलहूज़ रखें कि मेरा कोई दीनी नज़रिया और वो कानून आपस में टकराना नहीं चाहिए।
इस हिसाब से टैक्सेशन जो है हमारे यहाँ पे जिस तरह से की जाती है, हमारे यहाँ पे जिस तरह से आप ये कहें कि ए, हमारे यहाँ पे जो सूदी निज़ाम है, जिस तरह से इंटरेस्ट लिया जाता है बैंकिंग के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर बैंकिंग सिस्टम एक मौजूद है। अगर कल को मुसलमान कहे जी हम तो इसको नहीं मानते हैं क्योंकि सूद हमारे नज़दीक हराम है, हमारे नज़दीक तलाक देने का ये तरीका है, हम तो नहीं देने देंगे, लेकिन नेशन स्टेट के अपना आइन बनाने का हक भी उस नेशन को है, उसकी अक्सरियत को है, उसके उसके इलेक्टेड मेंबरान को है, तो वो हक भी आप उनसे नहीं छीन सकते कि ये जी हमारे मजहब के अंदर कॉन्फ्लिक्ट आता है। तो ये अगर आप आज मैं लिस्ट बनाने बैठूं कि जी न्यूजीलैंड के अंदर या अमेरिका के अंदर अगर कोई हिंदू हो या कोई मुस्लिम हो, उनके जो एंशिएंट कोड ऑफ लाइफ है उसके मुताबिक, उनके हिस्टोरिकल जो टेक्स्ट है उनके जो उनके जो मजहब के, उसके मुताबिक कहाँ कहाँ कॉन्फ्लिक्ट है, तो मैं तो यहाँ पे बखेड़ा खड़ा कर यहाँ पे यहाँ पे कर सकता हूँ ओवरनाइट, आप भी कर सकते हैं।
नहीं, बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो मुल्क मुल्क इस तरह से तो नहीं चलते।
बिल्कुल बखेरा खड़ा नहीं होगा। पर्सनल मामलात मैं
क्यों नहीं होगा? जब आप ये कहेंगे कि जी मैं तो तलाक इस तरह से दूंगा और इसमें मैं तो चार बीवियां रखूंगा यहाँ पे, यहाँ का कानून तो इजाजत नहीं देता है चार बीवियां रखने की।
नहीं, आप आप ये देखिए कि जो कानून है, चार बीवियों के बारे में अगर आप कोई कानून साजी करते हैं, मिसाल के तौर पे मलेशिया में भी कानून साजी है, मुसलमान ममालिक में भी है, सिर्फ गैर मुस्लिम ममालिक का मामला नहीं है, मुसलमान ममालिक में भी ये बात मौजूद है, तो फिर आप क्या कहते हैं उसको?
हम्म।
फिर आप उसको ये कहते हैं कि हमने ये कानून बनाया है किस बुनियाद पे? बुनियाद वाज़े करेंगे आप, हक तल्फी या जान माल आबरू के खिलाफ ज़्यादती। मिसाल के तौर पे आपने अमेरिका में कानून बनाया है चार एक से ज़्यादा शादी नहीं हो सकती, तो उसकी बुनियाद ये दी है कि जी मसीहियत के मज़हब में ये बात लिखी हुई है, या जॉर्ज वॉशिंगटन को ख्वाब आया था कि एक शादी होनी चाहिए। आप उसको इल्म, अकल और शऊर की बुनियाद पे क्वालिफाई करते हैं और उसके बाद कोई शख्स नहीं मानता।
तो अकल की अकल की बुनियाद पर ये क्वालिफाई नहीं होती कि एक आदमी की एक ही बीवी होनी चाहिए?
देखिए, मैं जिस वक्त इस मौजू पे बात करूंगा तो सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि आइडियल सिचुएशन क्या है, तो वहां मैं वही बात करूंगा जो आपने फरमाई है। दुनिया की इब्तिदा एक आदम हव्वा से हुई।
हम्म।
इंसानी अकल ये कहती है कि ख़ानदान का इदारा सिर्फ एक मियाँ एक बीवी चलाते हैं। अकल भी इसका तकाजा करती है, शऊर भी इसका तकाजा करता है, अमली मिसालें भी इसका तकाजा करती हैं। ये बहस बिल्कुल अलग है। लेकिन आप आगे बढ़ के ये कहते हैं कि किसी शख्स ने एक से ज़ायद शादी कर ली है, मैं इस वक्त स्टेट लॉ की बात नहीं कर रहा, स्टेट लॉ सही बना हुआ है और स्टेट ने उसको किसी बुनियाद पे बनाया है, आप पाबंदी भी उस पर लगा सकते हैं, लेकिन आप मुझे ये कहते हैं, आप भी ये बात माने अपने नुक्ता नज़र के मुताबिक कि एक शादी से ज़्यादा दूसरी शादी करना अकलन गलत काम है, तो ये मैं आपसे इख्तलाफ करूंगा और कहूंगा कि ये आपको कोई हक नहीं है मुझसे मनवाने का, इसलिए कि मैं उस बारे में एक नुक्ता नज़र रखता हूँ। ये कोई मिसाल के तौर पे इस तरीके का समाजी ईवल है कि जैसे आप सवाल करें कि मिलावट होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, एक मौजू है, दस चीज़ें पैदा होती हैं, एक से ज़्यादा शादी की पूरे के पूरे तसव्वुरात अपने अमली हकायक और तकाज़ों के लिहाज से ज़रूरियात रखते हैं। यहाँ पर अमेरिका के अंदर आमिश आबादी आबाद है, अमेरिका के अंदर और अमेरिका की स्टेट में रहते हुए ताद्दुद अज़वाज भी है उनके यहाँ, तो ये बिल्कुल अलग मौजू है। उसूल पर आते हैं। उसूल ये है जो आपने सवाल किया था कि कोई मुसलमान शहरी आगे बढ़ के ये कहे कि मैं तो रियासत को टैक्स नहीं देता, कि ये तो सूद है, तो फिर उससे दो सवालात होंगे।
हम्म।
पहला सवाल ये होगा कि आप अगर इस रियासत में रहना चाहते हैं तो उसके ये तकाजे हैं, आप अगर इसको पूरा नहीं कर सकते तो फिर आपको मुल्क छोड़ना पड़ेगा। आप मुल्क छोड़ें और किसी ऐसे मुल्क में जाकर आबाद हो जाएं जहां आपके मुताबिक स्टेट की सतह पर यह काम हो रहा है और आप उसके साथ कोऑपरेट करने के लिए आमादा हैं। लेकिन मैं अगर हिंदुस्तान में हूं और मुझे रियासत से कोई शिकायत है तो मैं दो काम करूंगा वहां पे। पहला काम क्या करूंगा, मैं ये काम करूंगा कि रियासत को तवज्जो दिलाऊं और बताऊं कि देखिए आप मुझसे ये काम नहीं करवा सकते, आप मुझे पाबंद नहीं कर सकते कि मैं मिसाल के तौर पे सुअर खाऊं, मेरे नज़दीक ये हराम है। आप कोई ऐसा कानून नहीं बना सकते जो मुझे मजबूर करे सुअर खाने पे। तो आप इसको रोकें, लेकिन रियासत मेरे साथ ज़बरदस्ती करती है, तो मेरे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि मैं फिर उस रियासत को छोड़ूं और वहां से हिजरत करूं। वहां रहते हुए मैं न्यूसेंस का रवैया इख्तियार नहीं कर सकता। जहां तक बात है इस बात की कि मुसलमान ये कहते हैं, जरा आप फहरिस्त बताइए मुझे, हिंदुस्तान के अंदर मुसलमान हैं, उनको किन लॉज के ऊपर इश्काल है हिंदुस्तान के अंदर, जरा नाम गिन के बताइए मुझे, क्या लॉज हैं आप बताइए।
उनको बहुत सारे लॉज़ पे, उनको इनहेरिटेंस लॉ पे प्रॉब्लम है, उन्हें टैक्सेशन पे प्रॉब्लम है, उन्हें सूद पे प्रॉब्लम है, उन्हें खाने-पीने की चीज़ों को लेकर प्रॉब्लम है, उन्हें जिस तरह से आप तलाक देते हैं उसमें प्रॉब्लम है, शादी में प्रॉब्लम है। आप ये देखें कि किसी के किसी की मज़हबी तकरीबात में अगर उनको एक अगर कोई लड्डू खाने के लिए भी कह दे कि हाँ भाई हमारे यहाँ कोई त्योहार है, तुम ऐसा करो ये ये गुलाब जामुन खा लो, उसमें उन्हें उसमें भी प्रॉब्लम है। उन्हें किसी को मज़हब किसी के किसी के मज़हब का अगर कोई दिन आ जाए, होली है, उन, वो होली के चार रंग भी अगर उनके कपड़ों पे छींटे पड़ जाएं, उन्हें उसमें भी प्रॉब्लम है।
देखिए इस
मैं मैं अगर आपको गिनाना शुरू करूंगा प्रोग्राम खत्म हो जाएगा सारा।
ये इस प्रॉब्लम का ताल्लुक, मैं आपको सच्ची बात बताता हूँ, इस प्रॉब्लम का ताल्लुक मुसलमानों की मजहबी फ़िक्र से है। वो फ़िक्र हिंदुस्तान के मुसलमान अपनाएंगे तो प्रॉब्लम पैदा होगा, वो अमेरिका में मुसलमान, सारे प्रॉब्लम अमेरिका में मुसलमानों को पेश आते हैं। इसका ताल्लुक महज हिंदुस्तान के मुसलमानों से नहीं है, इसका ताल्लुक मुसलमानों की फ़िक्र से है।
नहीं, मैंने ये मैंने ये तो नहीं कहा आपको, मैंने आपने हिंदुस्तान का पूछा तो मैंने हिंदुस्तान का बता दिया।
जी, ये मुसलमानों की फ़िक्र से इसका ताल्लुक है, रियासत के अंदर रहते हुए। मसलन अभी इसने रियासत ने तो कोई पाबंदी नहीं लगाई कि भाई आप होली पे जाके अपने कपड़ों पे कलर नहीं फेंक सकते। इसका ताल्लुक मजहबी फ़िक्र से है। वो फ़िक्र ये कहती है कि किसी शिर्क से मुशाबहत रखने वाले त्यौहार में तुम शामिल नहीं होते, उसमें हम भी तनकीद कर सकते हैं। खुद मुसलमानों के अंदर भी तनकीद है। जो हम उसूली बहस कर रहे थे उस पर रही है। वो उसूली बहस क्या है? वो उसूली बहस ये है कि रियासत ये तय नहीं करेगी कि मसलन मेरा हिजाब अगर मैंने लेना है तो हिजाब की डेफिनेशन क्या है।
I agree with you.
रियासत ये
मैं मैं ये बिल्कुल आपकी बात से 100% मुत्तफिक हूँ इस मामले में।
बस इस हद तक। पर जहां पर आगे बढ़ेगा मुसलमान तो उसको ये बताया जाएगा कि देखिए ये आप मुदाखलत कर रहे हैं रियासत के मामलात में, आप पर्सनली ये समझते हैं तो उस पर अमल पैरा रही है। जदीद दुनिया के अंदर ये जो सूद सूद जिसको कहा जाता है, इसकी तारीफें बड़ी बदल चुकी हैं, इसके इतलाक बड़े बदल चुके हैं। ये वो सूद नहीं है जो बैंकों में हम आज देखते हैं, जो इससे पहले महाजनी तौर पे होता था। तो वहां पर मुसलमानों की इस चीज़ की तरबियत की ज़रूरत है। वो रियासत भी करेगी, वो तालीम के इदारे भी करेंगे, उनको बिठाएंगे, उनको बताएंगे कि दुनिया की मईशत कैसे चलती है। ये दिरहम दिनार का दौर नहीं है, ये मईशतें आलमी ताकतें चला रही होती हैं। और जिस चीज़ को तुम गलत समझ रहे हो, खुद अपने उसूलों में जाकर देखो, ये वो चीज़ नहीं है जो यहाँ पाई जाती है। और वहां पर भी मैं कहूंगा दुनिया की कोई रियासत आसमान से नहीं उतरती, हर हर कानून पे तनकीद का हक है। मुसलमान करें हिंदू करें, रियासत को उनको मुतमईन करना है। और मुतमईन वो कैसे करेगी? ये बताकर कि जो कानून मैंने बनाया है वो या तुम्हारी हक तलफी को रोक रहा है या तुम्हारी जान और आबरू के खिलाफ ज़्यादती को रोक रहा है। और हम अगर मुसलमान हैं तो आगे बढ़ के मुझे ये कहने का हक दीजिए कि हम ये कहने का भी हक रखते हैं कि हमसे आप अगर टैक्स लेना चाहते हैं तो फिर हमारे नुक्ता नज़र के मुताबिक टैक्स लें। वो आपके मौजूदा टैक्सेशन से काफ़ी ज़्यादा है, वैसे आपस की बात मैं बता रहा हूँ, लेकिन ये हक भी मैं रखता हूँ, ये हक भी मैं अमेरिका में भी रखता हूँ, ये हक
लेकिन जो भी हो, किसी के मजहबी किसी के मजहबी रवायात को देख के पॉलिसी नहीं बनती है, मुल्क की पॉलिसी बनती है एक अपने लेवल के ऊपर, उसमें कोई भी रिलीजन की दखलंदाजी ठीक नहीं है। हमारे यहाँ पे भी बहुत सारे चेंजेस आए हैं। होमोसेक्सुअलिटी का एक लॉ था 377, जिसको हमारे सुप्रीम कोर्ट ने एब्रोगेट किया, और आज अब वो धीरे-धीरे जो दुनिया भर के पैमाने हैं, ग्लोबल जो स्टैंडर्ड्स हैं, उसके मुताबिक हम कैचअप कर रहे हैं। मुसलमानों को उसमें भी बहुत बड़ा एतराज़ है, बहुत सारी चीज़ों से एतराज़ है। कहने का मेरा जो मकसद है वो ये है साहब, एक मुल्क के अंदर एक ही निज़ाम होगा। आपको अगर वो पसंद हो तो ठीक है, ना पसंद हो तो आपको उसका मुतबादल ढूंढना होगा। जैसे तरह जिस तरह से आपने कहा कि
बिल्कुल ठीक है। मैं उसूल की हद तक आपसे मुत्तफिक हूँ। पार्लियामेंट को ये इख्तियार है कि वो कानून बनाएगी, मैं रियासत के शहरी की हैसियत से उस पर अमल करने के लिए पाबंद हूँ, लेकिन मैं पार्लियामेंट में होऊंगा तो ये आवाज़ उठाऊंगा कि जो कानून आप बना रहे हैं उसका मेरे पर्सनल बिलीफ से ताल्लुक है और आप मेरे नुक्ता नज़र में मुदाखलत कर रहे हैं।
हाँ,
ये हक जिस तरह वहाँ कानून बनाने का है, इसी तरह मुझे उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करने का।
हिंदुओं के अंदर भी मनुस्मृति कोड हुआ करता था, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन बना तो कुछ हिंदू महासभा और ऐसी तंजीमों ने उसकी मुखालफत की, लेकिन एंड में हमारी गवर्नमेंट ने सबको मुतमईन किया और ऑन बोर्ड लिया। किसी को नहीं समझा सके तो वो मुसलमान थे, और वो कहीं ना कहीं पे it goes back in the history की उन्हें, और ये ये पार्टीशन के अंदर भी ये चीज़ हम हमने देखी कि कि दो अलग अलग मज़ाहिब को मानने वाले लोग हैं, हम नहीं चल पाएंगे जी इनके हिसाब से, इसलिए हमें पाकिस्तान चले जाना चाहिए। वो बात और है कि पाकिस्तान के अंदर भी कोई अल्लाह का कानून नहीं है, ऐसा कोई मुकम्मल शरीयत नहीं है, वहां भी इंडियन पीनल कोड की ही तर्ज के ऊपर पाकिस्तान पीनल कोड है। यहाँ तक कि उसकी आप ये कहें कि जो उसके जो भी उसकी सजाएं हैं हर चीज की, वो ले दे कि एक ही है। सेक्शन 144 हमारे यहाँ पे भी वही है और वही है, सारे है। आप 295 ले लें, 295 ए बी तो हमारे यहाँ वही है, सी आपने लगा दिया एक और अलग। खैर आगे बढ़ते हैं। मैं आपकी मैं आपसे एक सवाल जो मेरा इसी इसी पॉइंट ऑफ व्यू से था वो ये है कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को यूनिफॉर्म सिविल कोड को अपना लेना चाहिए, do you think, या फिर उन्हें उन्हें आगे इसमें और रेजिस्टेंस दिखानी चाहिए?
हिंदुस्तान के मुसलमानों को सबसे पहले इस चीज़ का जायज़ा लेना चाहिए कि वो कौन से मामलात हैं जिसमें उनके दीन ने उनके लिए कुछ चीज़ें मुकर्रर कर दी हैं। वो मामलात बहुत मुख्तसर से हैं, वो शादी ब्याह के मामलात हैं, वो निकाह तलाक के मामलात हैं, वो असलन विरासत की तकसीम के मामलात हैं, और वो आपके औरतों के हवाले से बाज़ मवाक़ों के ऊपर ज़ीनत और हिजाब के मामलात हैं। ये चंद मामलात हैं। इन मामलात को अलग कर दें और बाकी जो कुछ मौजूद है उसमें खुद इंसान को शरीयत ने ये इजाज़त दी है कि वो इखलाकी उसूलों को सामने रख के आप अपने कायदे बनाएं, अपने कवानीन बनाएं, अपने लॉज बनाएं। वो टैक्सेशन के कवानीन आप बना सकते हैं, जो चाहें बनाएं। हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये समझना चाहिए। जो बात मैंने आपसे की थी वो बात ये थी कि बदकिस्मती है, हम ये समझते हैं कि जो कुछ हमारी तारीख में मुसलमानों की रियासत के अंदर कवानीन रहे, जिसको फ़िक़्ह से ताबीर किया जाता है, वो असल में दीन का एक, जिसको आप कहते हैं पीनल कोड है, उसको नाफिज होना चाहिए हम पे। तो हिंदुस्तान के मुसलमानों को अगर वो ये बात पूरी तवानाई से पेश करेंगे कि देखिए तलाक मेरे नज़दीक तीन तीन होती हैं, आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि मैं गलत हूँ, लेकिन मैं जब तलाक दूं या कोई खातून कहे कि मुझे तीन तलाकें मिलें तो गलत होने के बावजूद आप मुझे ये हक दीजिए कि मैं उनको तीन समझूं, तो इस मामले में रियासत इंटरफेयर ना करे। इसी तरीके से इन मामलात में रियासत इंटरफेयर ना करे कि मेरी विरासत है, मेरी निकाह है, मेरा तलाक है, ये कैसे होगा ये हम तय करेंगे। हाँ, आपने रियासत की सतह पर कानून बनाना है, आप ज़रूर बनाइए, लेकिन इन चंद मामलात में हम पर कोई पाबंदी आयद ना करें। आप हराम खाना चाहते हैं खाइए, मुझ पर यह लाजिम ना करें कि जी मैं भी जाकर बगैर ज़बीहा के, बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े हुए गोश्त खाऊंगा। आप कहेंगे डिस्क्रिमिनेशन होगी, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी हिंदुओं की। जिस तरह हिंदुओं की कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती नमाज ना पढ़ के,
ये जी, जी, मेरे ख्याल से मेरे ख्याल से अगर कोई बिस्मिल्लाह पढ़ के और और अगर अपना कोई गोश्त खाना चाहता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए उसमें, जिस तरह से चाहे हलाल करें। आई I don't think वो तो यहाँ पे इन मुल्कों के अंदर भी इजाज़त है और लोग करते हैं। लेकिन जहाँ तक एक यूनिफॉर्म सिविल कोड का ताल्लुक है, I think parliament को पूरा हक है कि वो कानून साजी करे और मुसलमानों पर ये लाजिम है कि वो उसे माने। अब
बिल्कुल ऐसे दीनी लिहाज से, दीनी लिहाज से लाजिम है, दीनी लिहाज से लाजिम।
हाँ जी, अब बात ये है कि अगर हर कोई ऑब्जेक्शन करना शुरू कर दे तो फिर तो ये स्टेट तो स्टेट नहीं रही ना, फिर इस तरह से काम नहीं।
ये ऑब्जेक्शन पार्लियामेंट की सतह पे होती है भाई, सड़क की सतह पे नहीं होती। पार्लियामेंट की सतह पे जब कानून बनता है सारे मराहिल से गुजरता है। इसको भी आप रियासत को आप खुदा का दर्जा ना दें, रियासत भी इंसानों पर मुश्तमिल है, गलती भी करती है। ये सब काम हमने वहाँ रियासत की सतह पे किए पाकिस्तान में, और आज आवाज आज आवाज नहीं उठाते हम।
लेकिन लेकिन हर मजहब हसन साहब, हर मजहब के मानने वाले फिर कल को एतराज कर सकते हैं कि ये चीज हमारे मजहब के जो है इसके इसके खिलाफ
एतराज़ सुनेंगे ना हम, एतराज़ सुनेंगे, एतराज़ का जायजा लेंगे, उसके अंदर इखलाकी, इल्मी, फिक्री पहलू देखेंगे, देखेंगे किसी शख्स के पर्सनल राइट्स पे तो कोई कदगन नहीं आ रही।
वो
इन सब पहलुओं का जा आपको पता है पाकिस्तान के अंदर क्या लोग उज़र पेश करते हैं हम लोगों के बारे में? भाई रियासत की सतह पे कानून बन चुका है अहमदियों के बारे में, तुम लोग कौन होते हो बोलने के लिए? तो ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये बात इसको गौर से सुने कि रियासत जो भी कानून बनाएगी यूनिफॉर्म होगा, कोई दो राय नहीं है। जब बनेगा तो अमलन उस पर अमल भी होगा, अक्सरियत पार्लियामेंट की फैसला करेगी, वही कानून बनेगा। लेकिन कानून बनाने के इस अमल को इंसानी अमल समझें, इसके अंदर गलती भी होती है, इसके अंदर बेहतरी भी लाई जा सकती है। ये मैं नहीं कह रहा कि हर कोई खड़ा होकर कहे कि मैं तो कानून को नहीं मानता। कानून मानना लाजिम है, कानून पर अमल दरामद होगा।
चलें, जिस आपका पॉइंट आ गया, मेरे ख्याल हमें आगे बढ़ने की जरूरत है, मुझे वक्त का भी ख्याल है, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लेना चाहता। ये बताएं साहब कि एक तो गाय की कुर्बानी वाला मसला है, इसके अलावा हिंदुस्तानी मुसलमानों को और क्या प्रॉब्लम है?
देखिए, हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये बात समझनी चाहिए है कि जिस उसूल पे वो उस मुल्क में आबाद हैं वो उसूल जमहूरियत का उसूल है, बराबर के शहरी हैं और किसी भी मुल्क में अगर आपने अपनी अक़दार, अपने कल्चर, अपने मजहबी नज़रियात का तहफ़्फ़ुज़ करना है तो उसके लिए आपको मजबूत लीडरशिप चाहिए। वो लीडरशिप जो दुनिया को जानती हो, वो लीडरशिप जो ज़माने को जानती हो। हमारे यहाँ बदकिस्मती से हिंदुस्तान में जो लीडरशिप इस वक्त मुसलमानों की है वो जज्बाती लोगों पर मुश्तमिल है। वो मुसलमानों को इन महरूमियों का नारा लगाकर असल में बरंगेख्ता करते हैं अपने सियासी मफादात के लिए, और इसकी वजह से मुसलमान दर हकीकत हिंदुस्तान के अंदर तालीम का शोबा हो, मुल्क की तरक्की के लिए जो आप खिदमात सर अंजाम दे रहे होते हैं उसका कोई ताल्लुक हो, उससे अमलन दूर हो चुके हैं और महरूमियत के अंदर जाके उस महरूमियत को जिस जो सियासी लीडर उसकी बाज़याफ्त में आगे बढ़ते हैं उनके हाथों में खेलते हैं। करने का क्या काम है? करने का ये काम है उनको ये बात अच्छी लीडरशिप पैदा करके रियासत की सतह तक भी पहुंचानी चाहिए और आलमी सतह तक भी पहुंचानी चाहिए कि इस मुल्क में हम बराबर के शहरी हैं, मवाक़े बराबर के मिलने चाहिए हैं, अपॉर्चुनिटीज़ बराबर की मिलनी चाहिए हैं और हम इस मुल्क की तरक्की में किरदार अदा कर सकते हैं। हमने ये देखा कि मुसलमानों ने, और इसकी बड़ी आवाज़ हिंदुस्तान में मौलाना वहीदुद्दीन खान ने बड़े लंबे अरसे तक उठाई और मुसलमानों को तवज्जो दिलाई कि आप इस महरूमी के नारे लगा के कुछ नहीं कर सकते, आगे बढ़िए, तालीम के मैदान में, टेक्नोलॉजी के मैदान में अच्छी लीडरशिप पैदा करें। वो अच्छी लीडरशिप पार्लियामेंट में जाएगी तो अच्छे तरीके से आवाज़ उठाएगी आपके बारे में, और जो आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स महसूस भी होती हैं उनका भी हल हो जाएगा। तो रोने से दुनिया में कुछ नहीं होता, आपको सोसाइटी में खड़े होकर अपना किरदार अदा करना पड़ता है और मजबूत लीडरशिप वो किसी कम्युनिटी का तहफ़्फ़ुज़ करती है किसी मुल्क में।
लीडरशिप मजबूत होनी चाहिए, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। मैं समझता हूँ लीडरशिप सेकुलर भी होनी चाहिए और ऐसी होनी चाहिए कि जिसको देख के हर इंसान, चाहे उसका मजहब कोई भी हो, अगर कोई मुस्लिम लीडर कॉन्स्टिट्यूशन की पासदारी की बात कर, बात कर रहा हो, सेकुलरिज्म की हिमायत कर रहा हो, तो आप देखेंगे कि इस मुल्क के जो हिंदूज हैं, मेजॉरिटी जो आबादी है, वो भी उनके सपोर्ट करेंगे और उनके मद्दाहों में उनका भी शुमार होगा। लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ पे मुसलमान सियासतदान मौलाना आज़ाद को आप छोड़ दें, उन बहुत एक दो और आपको नाम होंगे मोहम्मद आरिफ खान जैसे, ज़्यादातर जो सियासत करते हैं वो सेपरेटिज्म की सियासत करते हैं और वो अपने मजहब की सियासत करते हैं, वो कोई ऐसी सियासत नहीं करते जिसको देख के कोई कोई हिंदू भी कह सके कि हाँ यार ये ये मेरा लीडर है और मुझे ये अपील करता है। तो आप क्या कहेंगे कि मुसलमानों को सेकुलरिज्म के बारे में भी थोड़ा सा बता दें कि इतनी भी कोई बुरी चीज नहीं है, इतनी भी कोई गाली देने वाली चीज नहीं है। अगर आप जिस मुल्क में रहते हैं उसे, उसके निज़ाम को और उसके सेकुलर वैल्यूज को ही अगर आप गालियां देंगे, मसलन मैं न्यूजीलैंड में हूं, आप अमेरिका में हैं, हम माइनॉरिटी में हैं, हमारे दिफा में अगर कोई सबसे बड़ी चीज यहाँ खड़ी है तो वो सेकुलरिज्म ही है। अगर हम सेकुलरिज्म को ही गाली देंगे तो भाई मेजोरिटी को तो सेकुलरिज्म नहीं चाहिए होगा। अगर अगर हिंदुस्तान की जो मेजोरिटी है, आज इंडिया अगर कह दे कि जी हम हिंदू स्टेट हैं, तो इससे हिंदुओं की जिंदगी पे ज्यादा असर नहीं पड़ेगा जितना मुसलमानों की और बाकी जो अकलियतें हैं उनकी जिंदगी पे पड़ेगा। लेकिन अकलियतें ही जब सेकुलरिज्म को गालियां देंगी तो फिर कहानी आगे कैसे बढ़ेगी? हसन साहब
नहीं, ये बड़ी बड़ी नेमत है। आप अगर उसूल की हद तक देखें, पाकिस्तान में तो हम इस नेमत से महरूम हो गए कि हमने अपने दस्तूरी को तब्दील कर दिया। हिंदुस्तान में अगर दस्तूर उस सतह पर महफूज है और वो तहफ़्फ़ुज़ का ऐलान करता है, तो अब हमने सिर्फ उन लोगों को जिनके हाथ में हुकूमत है ये तवज्जो दिलानी है शाइस्तगी के साथ कि इस दस्तूर पर अमल पैरा हों। दस्तूर में अगर तब्दीली हो जाए तो रियासत की सतह पर आप जो नताइज भुगतते हैं वो हमने पाकिस्तान में भुगते हैं और हम आज भी भुगत रहे हैं, उनको तब्दील करना बड़ा मुश्किल काम होता है। लेकिन हिंदुस्तान में अगर वो दस्तूर मौजूद है जो इस चीज़ का तहफ़्फ़ुज़ देता है कि आप मुख्तलिफ नस्ल, मुख्तलिफ रंग, मुख्तलिफ मज़हब, मुख्तलिफ ज़ुबान के होते हुए आज़ाद शहरी हैं, तो ये बहुत गनीमत की बात है। मुसलमान लीडरशिप को आगे बढ़ के उस दस्तूरी रिवायत पर अमल करने के अच्छे नमूने पैदा करने चाहिए।
करने तो चाहिए, और भी बहुत कुछ करना चाहिए। उदयपुर में जब जब लिंचिंग हुई साहब, तो पाकिस्तान के अंदर बड़ा एतराज किया गया। और आपके जरिए से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं कि तीन साढ़े तीन परसेंट आबादी है मुसलमानों की उदयपुर शहर में, फिर भी आप उनकी जुर्रत देखिए कि वो सरेआम जाके और किसी का गला रेत देते हैं, बी हेड कर देते हैं किसी को। क्या पाकिस्तान के अंदर कोई हिंदू तारीख में कोई ऐसी मिसाल दें जिसने कोई इस किस्म की जुर्रत की हो?
नहीं की, पाकिस्तान की हद तक तो नहीं है। उसकी बड़ी वजह असल में जुर्रत जो देती नहीं, बड़ा मुश्किल काम है भाई।
क्या क्या गुंजाइश है वहां पे ऐसी हिमाकत करने की?
हिंदुस्तान में भी जिस चीज़ ने उनको जुर्रत दी वो उनकी गलत दीनी ताबीर है, वरना अमली हकायक के लिहाज से वो देखें तो उनको पता है हमारे साथ क्या होगा इसके नतीजे में। तो वही मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि ये मसला हर पहलू से है, यानी मुसलमानों की जो दीनी फ़िक्र है वो दीनी फ़िक्र सिर्फ वहाँ पर नहीं। मैं आपको दिलचस्प बात बताता हूँ कि बड़ी तादाद में अरब मुल्कों से स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ ने अपने यहाँ लोगों को असाइलम दिया।
अच्छा, वहाँ जब उनको असाइलम दिया तो होना तो ये चाहिए था ना कि वो उनके शुक्रगुजार हों, उनके बारे में ये कहें कि भाई हमारे पास ना सर छुपाने की जगह थी, ना हमारे पास रियासत थी, आपका शुक्रिया, आपने हमें जीने का मौका फराहम किया। वो उन्होंने वहाँ जाकर खिलाफत के एहिया की तहरीकें चलाना शुरू कर दी। ये अमेरिका में हम रहते हैं, इस अमेरिका के अंदर आप जानते हैं कि जो कुछ अमेरिका में हुआ उसके लिए जो महमेज़ फराहम की, जो बुनियाद फराहम की जिन लोगों ने, ये जो अभी I S I में इराक के अंदर और शाम के अंदर सैकड़ों की तादाद में यहाँ के शहरी, मुसलमान शहरी, यूरोपीय मुल्कों के, अमेरिका के, वो वहाँ गए। कैसे गए? यहाँ की मुसलमान मजहबी जो जमातें हैं, जो मस्जिदें हैं, वहाँ पर ये कुछ पढ़ाया जाता है उनके बारे में। तो हम लोग हकीकत में असल में तस्लीम नहीं करते और उसके पीछे क्या है? गलत दीनी फ़िक्र। मैंने नहीं देखा कभी अमेरिका में रहते हुए या मस्जिदों में जाके कि हमारे उलमा अमेरिका के लिए दुआएं कर रहे हो, या अल्लाह अमेरिका को तरक्की दे। हम यहाँ बैठ के भी हिंदुस्तान और कश्मीर और चेचनिया और बोस्निया के बारे में बात कर रहे होते हैं, लेकिन जिस जगह पर रहते हैं उसके हुकूक को नहीं पहचानते। ये बड़ी बदकिस्मती है। मुसलमानों को ये बात समझनी चाहिए कि दौर तब्दील हो चुका है। ये दारुल कुफर और दारुल इस्लाम का दौर नहीं है, ये नेशन स्टेट का दौर है और इसमें भी तब्दीली आ सकती है। ये भी कोई अल्लाह का बनाया हुआ नहीं है, बेहतरी आ सकती है। जमहूरियत तर्ज हुक्मरानी है, सब बराबर के शहरी हैं। मैं किसी मुल्क में जाऊं तो मैंने मुल्क को अपनाना है, मेरा कोई मज़हब हो तो मुल्क ने मुझे अपनाना है। इस उसूल पर हम जिएंगे तो दुनिया के अमन, दुनिया की तरक्की में कोई अपना हिस्सा डाल सकेंगे, वरना फसाद ही फसाद।
जी, आपने अमेरिका की बात की तो मैं आपको बता दूं, सीरियन रेफ्यूजीज ने अभी चार पांच साल पहले जर्मनी के अंदर न्यू ईयर की सेलिब्रेशंस हो रही थी, तो हुजूम ने वहां की जो लोकल लड़कियां थीं उनको घेर के और उन्हें उन्हें मोलेस्ट किया। ये भी आपने खबर I am sure सुनी होगी, नहीं तो अगर आप इसको जरूर देखें। लश्कर तैयबा के अमीर हमजा ने किताब लिखी, इंसानियत का कातिल हिंदू धर्म। पाकिस्तान के अंदर कोई आवाज नहीं उठी जिसने ये कहा हो कि भाई ये बहुत गलत है, हमें इस तरह की किताबें नहीं छापनी चाहिए, या फिर इसके ऊपर कोई एहतजाज, कोई प्रोटेस्ट कुछ नहीं हुआ। ये भी ब्लास्फेमी के दायरे में चीज आती है। सलमान रश्दी ने जब सैतानिक वर्सेस लिखी तो इंडिया ने फौरी तौर पे उस पर बैन लगाया। हिंदुस्तान के अंदर ऐसी कोई किताब नहीं छपती जिसके अंदर आप ये कहेंगे जी इंसानियत का कातिल इस्लाम मजहब, इस तरह की आप किताब नहीं छाप सकते हैं और छापने वाले का हशर क्या होगा। तो जो कानून आइन है वो उससे निपटेगा, लेकिन उससे पहले जो जो मुस्लिम है वो सड़क पे फैसला कर देते हैं, they don't wait for police to come. तो खैर आज आपसे बहुत सारी बातें हुई और मैं चाहूंगा कि आप जैसे जो लोग हैं वो हम जैसे गैर मुस्लिम्स के बीच में भी बैठा करें, ताकि हमारी कौमों के दरमियान और हमारे मुल्कों के दरमियान ये जो कहीं ना कहीं पे एक खलीज पैदा हो गई है इसमें कुछ कमी आ सके, हम एक दूसरे को बेहतर समझ सकें। तो मोहम्मद हसन इलियास साहब, आज आपने वक्त दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।